Audio Jungle.
Hello everyone, welcome to Seek Study Smartly. मैं हूं Baljinder Singh, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत कर रहा हूं। तो डियर फ्रेंड्स, आपको पता ही है अभी MCQ करने वाले हैं हम लोग, तो ज़्यादा टाइम ना लगाते हुए स्टार्ट करते हैं जी। तो ठीक है डियर फ्रेंड्स, आज की जो हमारी क्लास है वो है बिजनेस एनवायरनमेंट के ऊपर, और जिसके अंदर पार्ट वन हम लोग करेंगे। एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी हैं कुछ, और साठ क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं, और फुल रिवीजन आपकी हो जाएगी जितना भी आप लोगों ने किया। और साथ में क्या होगा, आपके जितने भी MCQs हैं वो आप देख लेना क्या सिस्टम है क्या नहीं है। तो देख लेते हैं कितना आप लोग पढ़े हो, जो पहले की क्लासेस मैंने करवाई हैं और जो अब की क्लासेस होंगी। तो देख लेते हैं हमारा क्या सिस्टम है आज का। आप लोग क्या करोगे, जितनी भी मैं अभी करवा रहा हूं ना क्वेश्चंस, इस क्लास को जब मैं इसकी वीडियो डालूंगा तो उस टाइम इसकी जो वीडियो है ना वो क्या कर लेना आप लोग दोबारा देख लेना एक बार, ठीक है जी। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, according to which the following management thinker, ऐसा एक मैनेजमेंट थिंकर है जिसके बारे में बात की गई है अभी, और उसके लिए आप बता दो कि बिजनेस एनवायरनमेंट की डेफिनेशन उन लोगों ने बताई है, किस तरीके से बताई थी। ठीक है, वैसे सही है। हाँ जी, एनवायरनमेंट आज कंप्लीट हो गया, आप वो क्लास देख लेना जो मैंने आपको लिंक शेयर किया था बच्चे, उसके अंदर आपका पूरे का पूरा फंडा क्लियर आपका हो जाएगा। तो देख लें जल्दी से जल्दी, क्वेश्चन आपके सामने है कि इन्वायरमेंट, बिजनेस एनवायरनमेंट की definition is total of the all things external to firm and industry which effective the their organisation and operation. ये डेफिनेशन किस बंदे के द्वारा दी गई थी, यहाँ देख लो, मैंने बहुत सारी डेफिनेशन बच्चे आपको करवाई थी, तो आप देख लो कौन सी, कौन सा ऐसा व्यक्ति था। आ, तो और एक बात और बताओ, जो पहले वाली क्लास थी सब लोगों ने देख ली थी, जो चार घंटे वाली थी, जो चार घंटे वाली क्लास थी वो देख ली थी ना सबने, क्योंकि उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। और आज मैं तो किया है क्लास, चलो अच्छी बात है। और चार घंटे वाली जो क्लास है वो सब लोग देख लेना, ठीक है। और एक स्टूडेंट को और बोल देता हूं मैं, वो भी हमारा पेड क्लास वाला है, सचिन को बोल देता हूं मैं।
पता क्या है बच्चे, लाइव क्लास के अंदर ना मुझे पता लग जाता है कि भाई कौन सा बच्चा कितना तेज चल रहा है या कैसे है, सब पता लग जाता है मुझे। तो बताओ, बाकी आकाश, दित्ती प्रिया, बाकी प्रतीक्षा, आपने नहीं किया आंसर, ना ही तनिषा ने किया। प्रतीक्षा भी बोल रही है डी। मैथ्यू स्मिथ मैंने पढ़ाया था क्या इसके बारे में? तो तनिषा जी आप भी करो आंसर जल्दी से जल्दी। बेटा जल्दी आंसर करना है थोड़ा, ठीक है ना, जल्दी थोड़ा सा जल्दी आंसर करो, सोच समझ कर आंसर कर दिया आप लोगों ने, ठीक है। तनिषा बोल रही हैं ए, तो देख लेते हैं, समझ लेते हैं। देखो मैंने पहले दिन ही जब आपको पढ़ाया था ना, पहले दिन ही आपको एक बंदे का नाम लिया था, ए एम वीमर, ठीक है। ये डेफिनेशन उस बंदे ने दी थी कि जो भी आसपास के एक्सटर्नल एनवायरनमेंट किसको बोला जाता है, जो चीजें एनवायरनमेंट की टोटल थिंग्स होती हैं वो क्या करती हैं, इंडस्ट्रीज को इफेक्ट करती हैं। जॉन विक का तो मैंने पढ़ाया भी नहीं है, और ये भी बंदा एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, जो हमारा बायोड और व्हीलर है, इन्होंने भी अपनी अपनी डेफिनेशन दी है, लेकिन मैंने जो डेफिनेशन आपको पढ़ाई थी वो इसके अंदर पढ़ाई थी, ठीक है। इन्होंने अलग अलग डेफिनेशन दी होगी, वो आपका काम है। देखो पहला ही क्वेश्चन है, अभी आपको समझा देता हूं प्यारे बच्चों कि जितने भी क्वेश्चन करवाऊंगा ना, वीडियो क्यों देखनी है या साथ ही साथ जो आप जो भी क्वेश्चन यहाँ पर आंसर कर रहे हो, जितने एक्स्ट्रा नाम है ना आपने सर्च करना है, जॉन विक को सर्च करना है। जॉन विक कौन था पहले ये सर्च करना है, ठीक है। इन द बिजनेस एनवायरनमेंट ऐसा लिखना है, बिजनेस एनवायरनमेंट सर्च करना है गूगल के ऊपर, बिजनेस एनवायरनमेंट साथ में लिख देना ए एम विमर या जो भी अदर नेम है, ठीक है। मैथ्यू स्मिथ है, कौन है, इसका पता कर लेना है। समझ आ गई कैसे एनालाइज करके करते हैं, क्योंकि जल्दी जल्दी करवाऊंगा, साठ क्वेश्चन है बच्चे, दो घंटे डेढ़ घंटा लग सकता है अपने को। उसके बाद बात करते हैं, क्योंकि UGCNET वाले एक घंटे में पचास क्वेश्चन करने को बोलते हैं, तो आपको करने पड़ेंगे एक घंटे में, तो मैं भी एक घंटे में कवर करवाऊंगा ये क्वेश्चन आपको एक डेढ़ घंटे में। मैचिंग करो, यहाँ पर जो कंपोनेंट दिए गए हैं वो किस तरीके के कंपोनेंट आपके सामने दिए गए हैं बच्चे, उन चीजों को मैचिंग मैचिंग करके बताओ एनवायरनमेंट किस तरीके से हमारा काम करता है और कौन-कौन से एनवायरनमेंट किस तरीके से बातचीत करते हैं उसके बारे में बताओ। तो सब लोग आंसर करो, मैं कमेंट बॉक्स में आपका देख रहा हूं, ठीक है। ए तनिषा ने बोला ए।
आकाश ने भी ए बोला है, और हाँ ठीक है, दित्ती प्रिया ने भी ए बोला है। ठीक है जी, जो हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा है उसका आंसर बिल्कुल A answer is the right answer है। कैसे है बच्चे कि जो हमारा ए पे बात करते हैं, ए नंबर पे इकोनॉमिकल एनवायरनमेंट की बात करते हैं, वो किससे रिलेटेड होता है? एग्जाम पॉलिसी से। एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हो, इकोनॉमिक के अंदर कंडीशन क्या अच्छी है। वैसे मैंने एग्जाम पॉलिसी करवाया नहीं है, लीगल होता है। क्या लीगल होता है बच्चे, क्या लीगल होता है बताओ, कौन सा लीगल लॉ होता है? एग्जाम पॉलिसी हमारी इकोनॉमिकल पॉलिसी से रिलेटेड होती है, ठीक है ना। आज भी मैंने आपको पढ़ाया था, मतलब सर लीगल पोर्शन लॉ पर होता है। अच्छा ठीक है, उसके बाद सोशल इन्वायरमेंट की बात करते हैं तो इसके अंदर क्या चीजें आती हैं, हमारी कस्टम्स आ जाती हैं, ठीक है। किस तरीके की आपकी जो सोशल इन्वायरमेंट की बात करते हैं उसके अंदर देखा जाए तो कस्टम ड्यूटी वगैरह जो आपकी वो सोशल इन्वायरमेंट के आ, उल्टा सीधा तो नहीं लिख दिया मैंने, पॉलिटिकल के अंदर आएगा कि कस्टम, ठीक है, सोशल वैल्यू आनी चाहिए इसके अंदर, और आप सब लोग गलत बोल रहे थे क्या? ठीक है, बिजनेस लीगल लॉ के अंदर, ठीक है ना, ये उल्टा मेरे हिसाब से उल्टा बन गया क्वेश्चन थोड़ा सा, ठीक है। जैसे इन्वायरमेंट इकोनॉमी वाला इसके अंदर आएगा, हाँ डाउट लग रहा है तो भी फिर आप बताना चाहिए था ना। देखो सोशल की बात आएगी, सोशल के अंदर आएगी, पॉलिटिकल है वो पॉलिटिकल सिचुएशन आपको बताएगी कि आपका कैसा सिस्टम है कैसा नहीं है। एक मिनट मैं आपको यहीं सही कर देता हूं इसको, एक मिनट रुको, ठीक है ना, एक मिनट में हम लोग क्वेश्चन को सही कर देते हैं, ठीक है। बताना चाहिए ना आपको कि उल्टा सीधा लिखा गया है। हिंदी वाला ऑप्शन भी सही कर लेना, हिंदी वाला भी ऑप्शन सही कर लेना, तो मैं कर दूंगा बाद में। देखो ये इसके साथ अटैच है, ये इसके साथ है। पॉलिटिकल आपकी सिचुएशन कैसी है, पॉलिटिकल सिचुएशन के अकॉर्डिंग देखा जाएगा, कस्टम ड्यूटी कैसी लगाई जाएगी, कस्टम कैसे लगाया जाएगा सिस्टम। हाँ बिल्कुल ये इसके अंदर आता। लो मैं ये भी कर ही देता हूँ, ठीक है, आपका एक मिनट लगेगा, बाद में फिर पंगे पड़ेंगे अगर बाद में देखा किसी ने। लो जी ठीक है, हो गया ठीक। लो जी आपका ये मैंने साथ की साथ कर दिया, ठीक ठीक है जी, अब सही है ना। आ, सर एक और।
बी बाद में पढ़ा, बी बाद में कैसे पढ़ा? चलो ए आंसर इसका मान लो, ए आंसर इसका राइट है, बी बाद में पढ़ा। अगर उस तरीके से पहले वाले तरीके से होता तो ए का थर्ड था, ए का थर्ड, थर्ड सोशल वैल्यू नहीं आ सकता बेटे, नहीं आता। बी वाला बाद में पढ़ा है आप लोगों ने एलिमिनेट करके, तो ये आंसर ए इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने चेंज कर दिया। लीगल के अंदर आपको पता है बिजनेस लॉ वगैरह ये चीजें आ जाती हैं, ठीक है। उसके बाद नंबर तीन ऑप्शन क्वेश्चन की बात करते हैं। अब ये करो, अब ये मत बोल देना कि सर आपने करवाया नहीं है। डिसकंटिन्यूटी की बात कर रहा है ये, एज ऑफ डिसकंटिन्यूटी की बात कर रहा है। डिसकंटिन्यूटी क्या होती है उसके बारे में बात कर रहा है कि कौन सा ऑथर था जिस बंदे ने ये बातचीत निकाली थी। तो सी ऑप्शन आकाश ने बोला है सबसे पहले कि सी ऑप्शन, उसके बाद तनीषा ने भी सी बोल दिया है, पीछे ही बोल रहे हैं एक दूसरे के। दित्ती प्रिया भी सी बोल रही है। बेटा पेपर में कौन आएगा अब, वो कौन बच गया अब, सी। <laughs> चलो जी ठीक है, C answer is the right answer है कि जो एज ऑफ डिसकंटिन्यूटी है इसके ऊपर बुक लिखी थी पीटर एफ ड्रकर ने, बुक अपनी लिखी थी, वो देख लेना, सस्ती सी बुक है, देख लेना परचेज करके, अच्छी बुक है। और आपको एज ऑफ डिसकंटिन्यूटी की जो मतलब जानकारी है मिल जाएगी जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड होता थोड़ा। उसके बाद all business organisation are affected by number of factor which of the following डिसिप टू हेड, ये बताओ भी अब कौन से ऐसे कैटेगरी के अंदर बांटे जा सकते हैं या कौन सी ऐसी चीजें होती हैं। प्रतीक्षा, पाली, जल्दी जल्दी बताया करो बच्चों, जल्दी जल्दी। आकाश ने भी बोल दिया सी, और दिति प्रिया, चलो ठीक, C answer is the right answer है, ठीक है जी। फोर्थ क्या है कि दो चीजें आपको बताई हैं बिजनेस एनवायरनमेंट की, दो चीजें ऐसी होती हैं, कैसी होती हैं जो इन्वायरमेंट को क्या करती हैं, आ, क्या करती हैं, डिस्टर्ब करती हैं, और दूसरी बात इंपैक्ट भी डालती हैं, इफेक्ट भी डालती हैं। वो दो तरीके के इन्वायरमेंट होते हैं, कौन कौन से होते हैं बच्चे, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल इन्वायरमेंट होता है, ठीक है, internal and external, very good. उसके बाद बात करते हैं नंबर पांच क्वेश्चन की। नंबर पांच क्वेश्चन है which of the following type of risk can be attributed to macro variables and usually beyond to the control of business. Business के कंट्रोल से जो चीजें बाहर हो सकती हैं, ऐसी कौन कौन सी चीजें हैं?
जल्दी से जल्दी बताओ भाई। ए ऑप्शन बताया है दिति प्रिया ने, प्रतीक्षा ने और आकाश ने भी, तनीषा ने भी। हाँ जी, A option is the right option है, जिसके अंदर एक सिस्टमेटिकल रिस्क की बात की जाती है, जिसको निरंतर तो मतलब अप, अपने बिजनेस के जो कंट्रोल है उससे बाहर होता है। लेकिन यहाँ पर एक बात की गई है, मैक्रो वेरिएबल्स की बात की गई है। मैक्रो वेरिएबल्स वैसे ही बाहर होते हैं जो बिजनेस के, पर उनका रिस्क होता है वो सिस्टमेटिकल तरीके का होता है, ये याद रखना है आप लोगों ने। उसके बाद बात करते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन की, operating environment of the business. Operating environment किसको बोला जाता है प्यारे बच्चों? ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट किसको बोला जाता है? ठीक है, जल्दी से जल्दी ऑप्शन का आंसर दीजिए क्वेश्चंस का। दिति प्रिया बोली है, तनिषा, दिति प्रिया, प्रतीक्षा, आकाश, आप कहाँ हो? ठीक है जी, स्टक हो रहा है क्या? स्टक हो रहा है क्या सिस्टम? नहीं जानते? क्यों नहीं जानते भाई? मैंने तो इतना अच्छे से पढ़ाया था। ऑपरेशन, ऑपरेशन एनवायरनमेंट बच्चे, जहां पर कंपनी अपने ऑपरेशन करती है, कंपनी के अंदर वाला एनवायरनमेंट कौन सा होता है? कौन सा ऐसा एनवायरनमेंट है जो कंपनी के अंदर के एनवायरनमेंट से रिलेटेड होता है? जर्नल वाला कौन सा था? माइक्रो एनवायरनमेंट कौन सा था? इकोनॉमिक एनवायरनमेंट अलग आ जाएंगे, ये तो पार्ट बन जाते हैं। ये दोनों मैंने आपको अच्छे से पढ़ाए हुए हैं, मुझे पीछे ना जाना पड़े कहीं। यार ऑपरेशन वाले के मैंने आपको कई नाम बताए, तीन तीन नाम बताए हैं मैंने, माइक्रो के एंड मैक्रो के बताए हैं कि नहीं बताए हैं? तो वहां जाकर के पीछे वाली क्लास ही देखना, वहां B option is the right option है कि ऑपरेशन एनवायरनमेंट किसको बोला जाता है, माइक्रो को बोला जाता है, और मैक्रो किसको बोला जाता है, जर्नल एनवायरनमेंट को बोला जाता है। ठीक है, सिक्स नंबर क्वेश्चन था। ये बात कभी मत बोलना कि मैंने जो क्वेश्चन दिया वो करवाया नहीं होगा, ठीक है, अच्छे से करवाए होते हैं सारे ही सारे। कॉस्मेटिक इज द बेस्ड, ठीक है, ये कौन से बेसिस होते हैं जो cosmetic of the business is basically किसके ऊपर बेस्ड करता है? जल्दी से जल्दी बताओ, जर्नल एनवायरनमेंट, माइक्रो, मैक्रो या पॉलिटिकल। ठीक है, जल्दी से जल्दी बताओ, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन डाले हैं, धीरे धीरे करके इनका जो हमारा लेवल है वो बढ़ता जाएगा। और इनकी आंसर की है लास्ट के अंदर मैं ऐड कर दूंगा, मैंने ऐड नहीं की हुई, तो मैंने सोचा चलो दस क्वेश्चन और ऐड कर देते हैं, आंसर की बाद में ऐड कर देंगे, ठीक है। बी बोल रही है प्रतीक्षा और सी दिति प्रिया। बेटे सी कैसे होगा, सी वाला तो पेस्टल होता है ना, जिसके अंदर मैक्रो का मतलब क्या होता है, पॉलिटिकल एनवायरमेंट है, ठीक है। पेस्टल ना आएगा इसके अंदर, पॉलिटिकल पेस्टल ऐसे नहीं आता जो जिसके अंदर पॉलिटिकल एनवायरमेंट है, सोशल एनवायरमेंट है, तो सी कैसे आ जाएगा दिति प्रिया, आप भी पढ़ पढ़ा करो, ठीक है। पेस्टल ऐसे था वो, एक मिनट, ठीक है, ऐसे नहीं था वो सारे का सारा हम लोगों ने पढ़ा था जो। तो इसका जो राइट आंसर है पी से पॉलिटिकल है, एनवायरमेंटल है, सोशल है, टेक्नोलॉजिकल है, ठीक है। उसके बाद पेस्टल ई आएगा, पता नहीं क्या आएगा, एल से लीगल वाला था, ठीक है, इकोनॉमिकल ई आएगा पेस्टल का, इकोनॉमिकल एनवायरमेंट। ये सारे करवाए नहीं थे मैंने। वो पेस्टल और कॉस्मिक, कॉस्मिक आता है हमारा पहले वाले में, सी से कंज्यूमर है, ओ से कौन से थे हमारे लोग, ठीक है, ओ से ऑपरेशनल है, एस से सप्लायर है, एम से जो मार्केट टेंडर्स हैं, ठीक है, मीडिएटर हैं जो मार्केट वाले, आई से कौन सा था, आई से बताओ बच्चों कौन सा था, सी से कस्टमर आ गया, आई से कौन सा था, हाँ, एम से कौन सा था, एम से बताओ कौन सा था, इंटरमीडिएटर्स आई से आ गया, एम से बताओ, एम से, यहीं चेक कर लूंगा आपको मैं। मार्केट, मार्केट था, मार्केट था क्या, मैं पीछे चला जाऊंगा देख लो। और सी, दोनों सी से बताओ क्या था, दोनों सी से, अभी चेकिंग हो रहा है ना, मार्केट चैनल, सी से बताओ, हाँ सी से बताओ, सी से, एम से, एम से मार्केट था क्या, कान पे लगाऊंगा तुम्हारे मैं। एम से मीडिया था, मीडिया, मीडिया याद आया, मार्केट कहां से आ गई, ये तो इसके अंदर आ गया ना, इंटरमीडिएट मार्केट, इंटरमीडिएट के अंदर। एम से मीडिया नहीं था जिसके अंदर दो चीजें करवाई थी, पब्लिक और दूसरे वाला। सी से कंपटीटर, सी से कंज्यूमर है, ओ से क्या है बताना यार, हद है, तुम छोटी छोटी चीजें नहीं पढ़ सकते। कल को वो ये चीज दे देंगे कि इसके अंदर क्या चीजें आएंगी कॉस्टमिक के अंदर, आप पहचान चलोगे क्या? मार्केट चैनल कैसे था यार, मैं एक मिनट दिखा देता हूं आपको, रुको।
लो ये देखो अच्छे से ध्यान से देखो क्या है, एम से मार्केट भी है, ठीक है, मीडिया वाला भी तो इसी के अंदर आता है ना, एम से मार्केट करवाया हुआ है, ठीक है, मार्केट है और एम से मार्केट ही आएगा, ठीक है। लेकिन मैंने मीडिया भी आ सकता है क्योंकि मैंने इसके अंदर आपको पढ़ाया था, देखो मार्केट के अंदर क्या पढ़ाया था, ऑर्गेनाइजेशन किसके अंदर पढ़ाया था, मीडिया, मार्केट चैनल, ठीक है बच्चों मार्केट चैनल ही आएगा। और आ, हमारा इसके अंदर ठीक है ये इंटरमीडिएट्स है, ऑर्गेनाइजेशन है, चलो अच्छी बात है आपको याद था तो सही है। ये देखो सारे का सारा वही है जो सर हम क्या डांट दिए, हम ठीक कर रहा, अरे वाह चलो कोई बात नहीं, डांट डांट भी अच्छी होती है कई बार, होती है कि नहीं होती डांट अच्छी। देखो कितना कुछ आप लोगों को पढ़ा दिया मैंने, और फिर भी अगर याद नहीं करोगे ना फिर तो लगेंगी आपके, ठीक है ना। डांट अच्छी होती है प्यारे बच्चों, डांट अच्छी होती है। लो जी ये था, ठीक है, ये था हमारा कॉस्मेटिक वाला। किसके अंदर आएगा, ये हमारा आएगा माइक्रो वाले के अंदर, इसके अंदर आएगा पेस्टल, ठीक है, इसके अंदर आएगा पेस्टल ये वाला, ठीक है। पेस्टल का एक्रोनियम क्या है, इसमें से देखो पेस्टल का एक्रोनियम क्या है, सही वाला एक्रोनियम क्या है, बेस्ट एक्रोनियम क्या बनता है। प्रतीक्षा ने बोला सी, और बाकी बच्चे कहाँ खो गए। देखो अब एक बात बताओ, जितना कुछ मैंने डीपली पढ़ाया है अभी बता बता के, तो चलो ठीक है, आप इतना डीपली मैंने समझाया तो आपको अभी क्वेश्चन जो भी दे रहा हूं ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं एनटीए वालों में, ठीक है। कुछ क्वेश्चन मैंने केवीएस मदान सर की जो commerce की बुक है उनमें से भी लिए हुए हैं, इसमें जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, तो मैंने सोचा कि हम्म सही है, आगे आगे बताओ, साथ की साथ बताया करो, टेंशन मत लिया करो, कॉन्फिडेंस से बताया करो आंसर, ठीक है ना। कॉन्फिडेंस से पढ़ाया ना मैंने आपको हर चीज को, तो कॉन्फिडेंसली आंसर किया करो। दित्ती प्रिया आप भी करो। सर नेट क्या थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है? अच्छा नेट का प्रॉब्लम हो रहा है, एक मिनट ना, एक मिनट मैं आपको बोल रहा हूँ, रीज्वाइन कर सकते हो तो कर लो, ठीक है। मेरे इधर ना जो मेरा ये वाला हॉटस्पॉट चल नहीं रहा है, ठीक है, इस फोन वाला छोड़ता हूँ, वो दूसरे वाला है ना, तभी मैं पूछ रहा था एक बार। एक मिनट रुको, मैं इसका हॉटस्पॉट छोड़ के ना इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ एक मिनट में, अगर हो गया ठीक है, नहीं तो क्लास को रिज्वाइन कर लेना यहीं से।
चलो जी, हो गया, ऐसे ही हो गया, ऐसे ही हो गया। आगे चलो, आगे चलो। पेस्टल वाला C answer is the right answer है यहाँ पर। आगे चलते हैं अभी, ठीक है सर, आप से परफेक्ट है सर। अरे नहीं, मेरी तरफ से कमी थी थोड़ी, मैंने अभी सेट कर दिया, दूसरे वाला लगा दिया, ठीक है, ये अब नहीं रुकने वाला। उसके बाद बात करते हैं नाइन्थ नंबर क्वेश्चन की। Which of the following is deemed to be very important factor that provide the competitive, competitive advantage to the किसको, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को। ये भी क्वेश्चन आपका बिल्कुल इजी है, इसको अच्छे से देखो कौन सा ऑप्शन यहां पर हो सकता है, ठीक है। जल्दी से जल्दी प्यारे बच्चों बताओ, आप अपनी ओर से ना आ, वो कर सकते हो, अगर मतलब एक दूसरे का आंसर ना दिखे ना, आप पर्सनली चैट कर सकते हो मेरे से, जो एवरीवन लिखा आ रहा है ना वहां पर आप पर्सनली अपना अपना डाल सकते हो, ताकि मुझे ये ना लगे कि आप एक दूसरे की नकल कर रहे हो, तो वो देख सकते हो आप। मेरे को सब लोग मेरे को मैसेज करो और मेरे को पता लगेगा कि आप कितना मतलब आपको समझ आ रहा है। अभी तो नाइन्थ क्वेश्चन पे हैं, अभी तो हमारे 51 क्वेश्चन पड़े हैं, तो जल्दी जल्दी आंसर किया करो। हाँ कर दिया करो, डायरेक्ट मैसेज करो सब लोग मुझे, ठीक है। डायरेक्ट मैसेज जिसको बोल रहे हैं डायरेक्ट मैसेज करो, ठीक है। यहाँ पर प्रतीक्षा ने ए ऑप्शन बताया, आकाश ने भी ए ऑप्शन बताया। तनिषा कहाँ गई आप? तनिषा आप कहाँ पर हो? डन सर, आप को ही जाएगा answer. Very good very good. सब लोग डायरेक्ट मैसेज वाला ऑप्शन कर लो ताकि पता लग जाए सबको, मतलब अपने तरीके से चलते हैं ना थोड़ा, ठीक है। कर लिया। तनिषा और दिति प्रिया आपको समझ नहीं आ रहा बच्चे क्वेश्चन? आकाश ने भी ये बोला है, तनिषा ने भी ये है और प्रतीक्षा ने भी। ये कहाँ, मतलब दिति प्रिया आपको सुन रहा है, मेरी आवाज आ रही है आपको? स्लाइड शो हो रही है, एक बार मैसेज करके बता दें। राइट आंसर है इनोवेशन। अगर बच्चे आपके पास कोई नई टेक्नोलॉजी होती है, नए तरीके के आपके पास कोई ना कोई फैक्टर होते हैं जो आपकी कंपनी को, मेरा नेट प्रॉब्लम हो रहा है, अरे बच्चे कोई बात नहीं, थोड़ा सा रिज्वाइन कर लो क्लास को, नेट प्रॉब्लम आपका ठीक हो जाएगा, तो रिज्वाइन कर लो क्योंकि ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो नाइन्थ ऑप्शन है कि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कब आती है, मॉड्यूलेशन के अंदर तो नहीं आती, ठीक है ना। डायमेंशन अलग-अलग तरीके का कुछ भी हो सकता है। वेरिएशन, अरे भाई कितनी मर्जी वैरायटी निकाल दो, वैरायटी से आप किसी को नहीं हरा पाओगे, हराओगे तो नए किसी चीज से जो बेस्ट और इंपॉर्टेंट फैक्टर है। काम तो ये भी करते हैं, ये भी ऑप्शन राइट है, लेकिन बेस्ट ऑप्शन है, वेरी इंपॉर्टेंट है कि नई टेक्नोलॉजी होगी, नए विचार होंगे, वो चीज आपकी ज्यादा काम करेगी। 10 नंबर क्वेश्चन है, maximisation of which the of the following should main aim of private organisation का इनमें से कौन सा मेन एम होता है बच्चे? प्राइवेट, अ, जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उनका ऐसा एम बताओ जो क्या होता है कि, तो सब लोग बता दें, सब लोग बता दें। तनीषा ने बोला है, दिति प्रिया ने फिर नहीं बोला। दिति प्रिया सच बोलना, आपको समझ आ रही है क्वेश्चंस की? दिति प्रिया आप सच बोलना, क्वेश्चंस की समझ आ रही है आपको या ऊपर से जा रहे हैं? फिर आप आंसर क्यों नहीं करते? गलत सही तो करो ना, अभी भी तो मैसेज कर रहे हो ना आप, तो गलत सही कुछ तो बच्चे आंसर करो ना, मुझे भी पता लगेगा भी बच्चा सामने वाला बच्चा है उसको आ रहा है थोड़ा या नहीं आ रहा। तो प्रॉफिटेबिलिटी होती है, प्रॉफिटेबिलिटी को, अ, बढ़ाने के लिए एक होता है प्रॉफिट, एक होता है प्रॉफिटेबिलिटी, मतलब पूरी ओवरऑल चीजों के ऊपर हर बंदे को क्या होना चाहिए। दिति प्रिया कैसे हो सकता है इसका आंसर डी बच्चे? प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं, वो तो निचोड़ देते हैं, सुना नहीं आपने कई बहुत बार, आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा बच्चे कि जो प्राइवेट वाले हैं ना वो सैलरी तो इतनी देते हैं और काम इतना लेते हैं, और गवर्नमेंट वाले सैलरी इतनी देते हैं और काम इतना करते हैं, वो बात है। तो एम्प्लॉय का वेलफेयर कैसे करते हैं ये लोग? नहीं करते बच्चे, ये तो एक एक रुपये के लिए एम्प्लॉय को डांट मार देते हैं कि भाई तेरे को जॉब से निकाल देंगे। तो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है ना, उनका जो एम है। दित्ती तुम सेंड तो पर बलजिंदर सर को करो। हाँ दिति प्रिया आप सेंड कर सकते हो, डायरेक्ट मैसेज ऑप्शन आएगा वहां पर, तो आप मुझे सेंड कर सकते हो मैसेज, किसी को पता नहीं लगेगा, फिर सिर्फ मैं आपका आंसर देख सकता हूं और किस कोई बच्चा आपकी नकल भी नहीं मार सकता। तो डी आंसर गलत हो जाएगा। सोशल वेलफेयर की बात करते हैं भाई, प्राइवेट वाले थोड़ा मोट कर देते हैं। प्रॉफिट होता है एक चीज के लिए, एक बंदे की, और प्रॉफिटेबिलिटी होती है ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन का, जैसे शेयर हो गए, सारी चीज की प्रॉफिटेबिलिटी को ज्यादा करते हैं, मैक्सिमाइजेशन करते हैं। 11 नंबर क्वेश्चन आपका क्या है? 11 नंबर क्वेश्चन देख लो आगे क्या है कि which of the following can be taken as the most जो valid description of the business का पर्पस है, मोस्ट वैलिड, ये बताओ अभी कौन सा हो सकता है, जल्दी से जल्दी बताओ।
आकाश ने डी बोला और प्रतीक्षा ने ए बोला और आगे तनिषा ने भी डी बोल रखा है और दिति प्रिया ने भी ए बोला है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो ऑप्शन था बी में भी डाउट है, बी में भी डाउट है, किसको डाउट है? प्रतीक्षा को। अरे बच्चे एक में बोलना है, एनटी वाले नहीं देते, आपका ऑप्शन बिल्कुल राइट क्लिक कर रहे हो, उसके बाद आप बोल रहे हो बी के अंदर डाउट है। तो देखो which of the following can be most valid, यहाँ पर एक ऐसी बात पूछी गई है हिंदी के अंदर, देखो जरा इसको क्या पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा व्यवसायी उद्देश्य सबसे वैध विवरण के रूप में लिया जाता है। आपको कौन सा काम एक वैलिड डिस्क्रिप्शन के रूप में करना होता है। बिजनेस का सबसे मेन मोटो आज के टाइम में क्या है, मैंने आपको बताया बी ऑप्शन प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं करना है, increase the wealth of firm. अरे अकेली वेल्थ ऑफ फर्म देखते रहना, कस्टमर आपके पास है नहीं। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो वैलिड डिस्क्रिप्शन या पर्पस है आज के टाइम में, मैंने जब आपको ओल्ड और मॉडर्न कंसेप्ट पढ़ाया था किसका पहली ही क्लास में स्टार्टिंग में, वहां आपको बताया था आज के टाइम में बिजनेस का मोस्ट पर्पस क्या है कि किससे वो करना, जो कस्टमर है उनसे अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड करना ही इसका मेन मोटो होता है। लोगों की सेटिस्फैक्शन देखना, उनको क्रिएट करना, प्रॉफिट तो साथ में होता ही है, प्रॉफिट गलत नहीं है, लेकिन मोस्ट वैलिड की बात की गई है बच्चों यहाँ पर। ऑप्शन तो ये भी ठीक है कि वेल्थ को अच्छा करना, लेकिन जब कस्टमर होंगे खरीदेंगे तो ही वेल्थ अच्छी होगी, ऐसे थोड़ी होगी, ऐसे थोड़ी गुडविल बनती है, ऐसे थोड़ी पैसा आएगा। तो मेन मुद्दा ही हमारा कस्टमर है आजकल। कस्टमर की सेटिस्फेक्शन के लिए आप टेस्ट में चेंज करते हो, सब कुछ करते हो। तो A option is the right option है। अब देख लो किस किस बच्चे को नहीं आता, इतना इजी ऑप्शन है जो मैंने क्लास में पहले दिन ही पढ़ाया था। आकाश ने भी गलत किया, तनिषा ने भी, प्रतीक्षा और दिति प्रिया ने सही किया, ठीक है जी। उसके बाद देखो आगे वाली बात, क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह, which of the following refer to the system moral principle. सही बात है, डरना नहीं है, ठीक है, अच्छे से करो, डरना नहीं है, हिम्मत रखो और करते जाओ, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी बोलो, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि moral principle and rule of conduct apply to the business, ऐसी चीजें किसके अंदर इंक्लूड की जाती हैं प्यारे बच्चों, जल्दी से जल्दी आंसर कर दो, जल्दी से जल्दी, ठीक है जी।
तो हमारा जो आंसर है आकाश, तनीषा, प्रतीक्षा, स्वीटी सिंह, सबने बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। मैंने आपको एथिक्स की बात बताई थी, एक बार दोबारा आपको ट्रिक याद करवा देता हूं। हाँ चलो बड़े अक्षरों में लिखते हैं, ट्रिक बना रखी है ना तो बड़े अक्षरों में लिखते हैं। हाँ, चीर और सोच, क्लियर टिप, ठीक है। ये आपकी क्या है, हमारे जितने भी एथिक्स हैं उनका, जितने मर्जी सब्जेक्ट में आप एथिक्स पढ़ लो, इस प्रिंसिपल्स के बाहर कोई भी एथिक नहीं मिलेगा आपको। मैंने पूरे के पूरे इनके अंदर इंक्लूड कर दिए हैं। कितने बनते हैं, एक दो तीन चार सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, जितने भी बीस बनते हैं, तीस बनते हैं, पंद्रह बनते हैं, वो आपके सामने है। और ये टोटली एथिक्स आपके इसके अंदर कवर हो जाते हैं। जितनी बड़ी उसमें जाकर के आप क्लास में पढ़ लेना, इनसे बाहर नहीं मिलेगा आपको, इससे बड़ी क्लास हो भी नहीं सकती। ये पोर्टर का फाइव फोर फोर्स मॉडल है, ठीक है, वो किस तरीके से रिलेटेड होता है, रिलेशनशिप क्या है उसका, वो बताना है आप लोगों को, ठीक है जी, रिलेशनशिप बताना है आपको। और एक बात बता देता हूं, छह मिनट के बाद ये क्लास आप लोग इसी लिंक से रीज्वाइन कर लोगे। साठ के साथ क्वेश्चन आज ही कवर करने हैं, साठ के साठ क्वेश्चन आज ही कवर करने हैं। स्वीटी सिंह ने बोला है सी, और आकाश ने बी बोला है, तनिषा ने ए बोला है, प्रतीक्षा ने ए, और आकाश, ये क्या मतलब आकाश गुमराह कर रहे हो क्या बच्चों को, और मेरे को कर रहे हो ना, डायरेक्ट मैसेज चल रहे हैं अभी तो सबके। सर गलती से हो गया, ठीक है। दिति प्रिया आप कहाँ हो यार, सो जाते हो आप तो। बी ऑप्शन। अरे प्यारे बच्चों, जो पोर्टर का फाइव फोर्स मॉडल है वो इंटरनेशनल बिजनेस में मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है, लेकिन रिलेटेड हो बिजनेस एनवायरनमेंट से भी है। तो एक ऑर्गेनाइजेशन और उसके एनवायरनमेंट है, उसके अंदर ही आ जाते हैं ना सारे के सारी चीजें। जब एनवायरनमेंट पढ़ते हो, ऑप्शन तो ए ही क्रैक कर रहा है आपका आंसर। यहां एक बात सोचा करो, जब UGCNET वाले आप एग्जाम देने जाते हो ना, माइंड में एक चीज सोचा करो, क्या सोचना है कि भाई ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं और साथ में एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं, तो क्या उसके अंदर सोसाइटी नहीं आती? जब सोशल इन्वायरमेंट की बात करते हैं तो उसके अंदर सोसाइटी नहीं आती, मैक्रो की बात करते हैं तो भाई आती है उसके अंदर, तो सोसाइटी चली गई, ठीक है। उसके बाद यही बात दोबारा लिख दी कि ऑर्गेनाइजेशन के सोसाइटी, अरे भाई सोसाइटी क्या करेगी, ठीक है, सोसाइटी सोसाइटी कर रखी है सभी जगह पर, इंडस्ट्री है, ऑर्गेनाइजेशन को इंडस्ट्री भी बोल सकते हैं अलग अलग तरीके से। तो राइट जो हमारा ऑप्शन है वो ए ऑप्शन हमारा राइट है कि एक जो हमारा पूरा ओवरऑल बिजनेस है, जो पूरा ओवरऑल जो हमारा बिजनेस है उसके साथ एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ इन्वायरमेंट का लिंक करके देखा जाता है। किसके अंदर? पोर्टर के फाइव फोर्स मॉडल के अंदर। आपको नहीं पता उसके अंदर देखा जाता है? हाल मेरे तो ठीक है डबलीन कोर, मैं क्या बोलूं अब, ठीक है। यहाँ फाइव फोर्स मॉडल हैं वो इसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं। एक इन्वायरमेंट के अंदर सोशल, कंपिटिटर सब कुछ आ जाता है, मैंने पढ़ा रखा है। माइक्रो प्लस मैक्रो दोनों चीजें आ जाती हैं और वो सारी चीजें इन्वायरमेंट से रिलेटेड होता है। उनके बीच में और ऑर्गेनाइजेशन के बीच में फाइव फोर मॉडल क्या करता है, रिलेशन बनाता है। तो A answer is the right answer. चौदह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is not true about the high context culture. अब पता लगेगा कौन बंदा कहां डील कर रहा है। हाई कॉन्टेक्स्ट, आकाश ने आंसर कर दिया है, बाकी सब भी करो, जल्दी से जल्दी किया करो, इतना टाइम तो है ही नहीं कि हम लोग देख के देख के समझ आया करो। जल्दी से जल्दी सब लोग कर दो। आकाश, स्वीटी और प्रतीक्षा, दिति प्रिया। तो सबसे पहले बात करते हैं किसकी, कि which of the following is not true about the high context culture. High context culture क्या होता है? कोई बच्चा बताए हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर किसको बोला जाता है, पता है किसी को? टीचिंग के अंदर तो बताया था, तो नहीं, नहीं मालूम क्या किसी को? देखो किसकी बात कर रहे हो, मैं तो बताऊंगा ही, आप लोग तो बताओ पहले। नहीं पता? सच में नहीं पता?
यार देखो नहीं पता, सबको नहीं पता। एक्सप्लिसिट इंफॉर्मेशन की बात करते हैं जब, या डायरेक्ट कम्युनिकेशन की बात करते हैं, या एक्सचेंज एंड मोर डायरेक्टली या इजी सेंटर की बात करते हैं कि किसी भी कल्चर को हम लोग क्या कर लेते हो, ये ना मैं डाल दूंगा आपका, जहां पर आप क्या करते हो, कोऑपरेट करते हो, किसी को टीम ओरिएंटेड काम करते हो, एक दूसरे को समझते हो, वो सारी की सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूड की जाती हैं। तो वहां पर किस चीज का जरूरत होता है कि आपको जरूरत होती है, एक मिनट ना रिज्वाइन कर लो इसी क्लास को, फिर आपको समझा देता हूं, बीच में कट जाएगी, एक मिनट रिज्वाइन कर लो। ये देखो बात ये है, क्या है बात कि जब आप एक दूसरे को समझते हो, हाई कंटेस्ट कल्चर मतलब एक दूसरे को समझना आना चाहिए आपको, ठीक है। आप किसी के ऊपर ट्रेडिशनल चेंज नहीं करना चाहते हो या कोई भी ऐसी बातचीत नहीं करना चाहते हो, आप जो भी चीजें कर रहे हो ना आप आसानी से कर सकते हो, क्योंकि आप समझ रहे हो, मतलब हाई कॉन्टेस्ट कल्चर की बात कर रहे हो, तो उस टाइम पर आप किसी के कल्चर के ऊपर बोलचाल कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो वहां पर लॉयर की जरूरत होती है भाई, होती है। जब हाई कॉन्टेस्ट कल्चर की बात करते हैं तो वहां पर एक लॉयर आपका होना चाहिए, उसकी इंपॉर्टेंस कम होती है। अरे कहाँ कम होती है, होती है, वहां पर जरूरी होता है, क्योंकि हमें बारीकियों में हर चीज का पता करना चाहिए। नेगोशिएशन लेंथी होती है। अरे भाई जब दूसरे के कल्चर से बातचीत करोगे जिसका पता ही नहीं है हमें, तो बातचीत तो होगी आप लोगों की उसके साथ, ठीक है। कंपिटिटिंग उसको अवॉइड कर सकते हो, लेस इंपोर्टेंट। अरे कंपिटिटर भी अच्छे होते हैं जब एमएनसी कंपनियां होती हैं, ठीक है, जब वो दूसरे देश में जाती हैं, उनका कल्चर समझती हैं, तो कल्चर समझती हैं तो उनका एनवायरनमेंट समझने के लिए उनको हाई कॉन्टैक्टली अपना जो संस्कृति के बारे में ज्ञान होना चाहिए। उसके लिए आपको अगर कोई मतलब आपके ऊपर कोई केस वगैरह कर दे तो आपको वहां एक लॉयर की भी जरूरत होगी। लेस इंपॉर्टेंट होती है, ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। नेगोशिएशन आपकी लंबी चल सकती है क्योंकि आपको ना तो उनके कल्चर के बारे में पता, ना ही आपको आ, मतलब समझ सकते हो ना जो मैं समझाना चाह रहा हूं कि ना तो उनके कल्चर का पता होता ना उनकी लैंग्वेज का पता होता, तो बीच में कोई मीडिएटर या इंटरमीडिएटर आपको लाना पड़ता है जो क्या करता है आपकी नेगोशिएशन करने में हेल्प करता है, तो उसकी प्रोसेस भी लंबी होती है कि एक प्राइवेट तरीके से करते हो, प्राइवेट निजी स्थान पर डील करते हो, प्राइवेट स्पेस पर। अरे कहां प्राइवेट पे करते हो आप, तो करते हो एमएनसी, देश के उरले परले मतलब देखते हो कि इधर करनी है या इधर करनी है, तो वो सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। तो C option is the not true है, ठीक है, not true है हाई कॉन्टेस्ट के लिए। कंपिटिटिव जो बीडिंग होती है ये भी बोली वगैरह है, इसकी भी जरूरत होती है हाई कॉन्टेस्ट के कल्चर के अंदर, ठीक है। I hope समझ गए होंगे मैं क्या समझाना चाह रहा हूं, सबको पता लग गया तो एक बार यस बोल दें, फिर आगे चलते हैं।
उसके बाद नंबर हमारा पंद्रह नंबर क्वेश्चन है which of the following is an element of culture culture का एलिमेंट कौन सा है? कल्चर का एलिमेंट अब यहाँ पता लग जाएगा कि कल्चर का एलिमेंट कौन कौन सा हो सकता है। तो जल्दी से जल्दी सब लोग बताएँ और एक बार ना डायरेक्ट मैसेज करो मुझे, ठीक है ना? डायरेक्ट वाला मैसेज करना स्टार्ट कर दो एवरीवन मत करो, सबको दिख रहा होगा, पता लग रहा होगा, ठीक है? डायरेक्ट मैसेज कर लो सब लोग मेरे को, ताकि आपके ऑप्शन ना दिखें किसी भी बच्चे को। तो स्वीटी सिंह दिति प्रिया, आकाश, अरे क्या बात है। तो बाकी सब कहाँ गए हैं? प्रतीक्षा ने भी कर दिया, तनिषा ने भी, चलो ठीक है, सबने कर दिया। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर है, D answer is the right answer है। और मैंने ना ये दो चार क्वेश्चन है जो जो नई बुक आई है ना सर की, उनमें से लिए थे, पर उनमें मैंने देखा बहुत सारे आंसर भी गलत है, क्वेश्चन भी गलत बना रखे हैं। तो जिन जिन बच्चों के पास वो बुक है या जो यूज कर रहे हैं commerce की बुक, उसके अंदर एक तो एक्ट वगैरह वो भी गलत दिए हुए हैं, तो वो चीज आप ध्यान से देख करके पहले चेक करना चाहिए जो बुक में लिखा है। तो वो बहुत सारी चीजें गलत हैं, वहाँ से क्वेश्चन है और वहाँ लिखा हुआ था which of the following is not element of the culture, और ऑप्शन दे रखा था बी। बी ऑप्शन कैसे हो जाएगा यार, कल्चर से रिलेटेड होती है लैंग्वेज, ठीक है ना। अरे हंत में भी बी कुछ क्वेश्चन आंसर गलत है, हाँ पेपर टू भी रॉन्ग है, हाँ पेपर टू की बात कर रहा हूँ बच्चे, स्वीटी आपकी बुक है, आपने मुझे वो सेंड किए थे ना, उसी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और बी आंसर उसमें दे रखा है, आप चेक कर लेना, सोलह सतारह नंबर क्वेश्चन मिलेगा आपको ये, तो उसके अंदर बी आंसर दे रखा है और यहाँ नोट लगाया हुआ है। बच्चे नोट कैसे आ जाएगा, कल्चर से रिलेटेड ही हमारी क्या होती है, कल्चर के एलिमेंट हैं ये सारे, कि कैसा ट्रेडिशन चल रहा है, पुराना रिवाज कैसा चल रहा है, कल्चर के अंदर ही आर्ट आ जाती है, एक कल्चर किस तरीके के आ, क्या करती है, एक अलग कम्युनिटी किस तरीके के काम करती है। तो टैक्स लॉ वगैरह ये चीजें कल्चर के अंदर नहीं आती, ये हमारी कहाँ आती है, मॉडर्न चीजें होती हैं और ये हमारी रूल रेगुलेशन है उनसे रिलेटेड होती है, कल्चर से रिलेटेड नहीं होती। आ, तो समझ सकते हो लीगल इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, कल्चर इन्वायरमेंट से ये रिलेटेड नहीं है। D option is the right option है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, which of the following can be significant benefit of analyse and understand the business environment. यहाँ पर बच्चे बात की जा रही है किस चीज की, कि सिग्निफिकेंट चीजों को जो एनालाइज करती हैं, जो अंडरस्टैंड करती हैं एनवायरमेंट को, बेनिफिट देती हैं, वो कौन सी चीजें हैं। जल्दी से जल्दी ऑप्शन आप यहाँ पर कर सकते हो, देखना है ध्यान से, उसके बाद आंसर करना है। तो एक बार ही आंसर करना है भाई सब लोगों ने।
तो पहला तनीषा ने दिया है, ए आंसर है, स्वीटी ने डी दिया है, आकाश ने डी है और प्रतीक्षा ने ए दिया है। और कौन रह गया अपना? दिति प्रिया, आप क्यों नहीं दे रहे बच्चे? आपको प्रॉब्लम क्या है पहले ये बताओ, क्योंकि मैंने जहां तक आपके एग्जाम भी चल रहे थे, ठीक है, बिजनेस एनवायरनमेंट आप बच्चे पढ़ा होता है, एम कॉम में भी पढ़ा है आप लोगों ने, तो यहाँ वैसे बैठने का कोई फायदा नहीं है, चाहे गलत ही ऑप्शन दो, ठीक है ना। नेट स्लो है आपका, डी आंसर गलत है, ठीक है, जिस भी बच्चे ने डी आंसर किया है वो गलत है। क्यों? क्योंकि मैंने यहां पर क्या पूछा है, what of the following can be significant benefit. आप कैसे देख सकते हो सिग्निफिकेंट बेनिफिट्स? किसके अंदर मैंने आपको पढ़ाया था? स्वोट एनालाइज के अंदर मैंने आपको ग्लोबलाइजेशन का कुछ भी नहीं पढ़ाया था, लेकिन इतना बोला था कि इसके अंदर आपको बहुत सारी चीजें समझ आती हैं। जब उसकी एडवांटेज पढ़ाई थी, सबसे पहली एडवांटेज थी फर्स्ट मूवर एडवांटेज, कि आप अपने बिजनेस को ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट देने के लिए फास्ट चीजों को करो, जो एडवांटेज भी आपको दें, बेनिफिट एनालाइज ऐसी चीजों का करो जो आपको फास्टली काम करें और फास्ट मूव करें और आपको एडवांटेज भी दें। ग्लोबलाइजेशन की बात करेंगे तो ग्लोबलाइजेशन का क्या मतलब होता है बच्चे? ग्लोबलाइजेशन का मतलब होता है पूरे विश्व को एक तरीके से देखना। यहां पर टैरिफ, नॉन टैरिफ वगैरह की जो रिस्ट्रिक्शन होती है, टैक्स वगैरह, वो नहीं होता, ठीक है, ये आगे वाले उसमें करवाएंगे। इंफॉर्मेशन की बात है, इंफॉर्मेशन तो आपको हर चीज के अंदर मिलती है, चाहे वो तीनों चारों ऑप्शन है। कंपटीटर की बात है, वो क्या एनालाइज करोगे उनको, उनसे क्या बेनिफिट होगा, उनसे तो उनकी पता लगेगा कि वो कैसा सब्स्टिट्यूट तैयार करने हैं, तो वो चीजें आपके लिए इतनी ज्यादा बेनिफिट नहीं दे सकती, लेकिन लाभ जो देंगी वो फास्ट मूवर एडवांटेज देंगी। सतारह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following term describe the macro environment. Macro environment किसको डिस्क्राइब किस तरीके से किया जाता है, अब पता लगेगा। मैक्रो की बात करते हैं, तनीषा ने आंसर किया, प्रतीक्षा ने किया। प्रतीक्षा अपना अपना एवरीवन से वो कर लो, एवरीवन से डायरेक्ट मैसेज कर लो, मुझे डायरेक्ट मैसेज शो होने चाहिए आपके सभी बच्चों के।
आ, फंस गए फंस गए, कई बच्चे फंस रहे हैं ना अभी। एक बार हंस के दिखा दो सब लोग, हंस के दिखा दो, क्योंकि सबकी बेइज्जती मारूंगा अभी मैं। अभी दूसरे लोग दो ना, दूसरे लोग आंसर करो ना, ठीक है। I think option C, I think का क्या मतलब होता है? सबकी बेइज्जती मारूंगा, एक बार हंसो, सब हंसो, खुश हो जाओ, फिर आपकी अच्छे से वो करेंगे ना, बोलते हैं। आ, सबसे पहला जो आंसर था मेरे को आया था किसका, किसका आंसर आया था? तनीषा का। तनीषा ने बोला था बच्चे ने बी आंसर राइट था, ठीक है। उसके बाद प्रतीक्षा ने भी बी बोल दिया, तनीषा और प्रतीक्षा ये हो गया, आकाश बोला सी, तेरी तो मैं बनाता हूँ रेल, ठीक है। दिति प्रिया, ओहो रेल तो इसकी बन गई थी अभी। दिति प्रिया बोल रही है ए, ठीक है, ए, ए किस हिसाब से बोल रहे हो? और ये स्वीटी ने तो सी पे उंगली रखी है। अब मैं बता देता हूं, अरे यार एक बात बताओ, मैंने जब आपको एक चीज पढ़ाई थी माइक्रो एंड मैक्रो, जब पढ़ाया था मैंने, ठीक है, मैक्रो पढ़ाया था, मैंने बोला था ये चीजें आपके बिजनेस के ऊपर डायरेक्टली इंपैक्ट करती हैं। अब किसको ये बात याद है? और ये करती हैं इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट, किसको किसको याद है ये, ये बातें किसको किसको याद है? माइक्रो डायरेक्ट करती है। अरे मैंने डिस्क्राइब पूछा है, मीनिंग बताओ मैक्रो का, मैंने ये नहीं पूछा उसके अंदर क्या क्या चीजें आती हैं। कंपिटिटिव भी पागल बच्चों, कंपिटिटिव भी किसके अंदर आता है? डायरेक्ट के अंदर आता है, जिसमें कॉस्मेटिक नहीं करवाया अभी मैंने, कोस कॉस्मिक नहीं करवाया, कॉस्मिक कंपटीशन या जो आपके कंपिटिटर हैं या कंज्यूमर है, ऑर्गेनाइजेशन है। एस पे क्या था? सप्लायर है, एम पे मार्केट है। लो जी क्लास आपकी एक तैयार हो गई है। एम पे क्या था? एम पे मार्केट है, आई पे इंटरमीडिएट्स हैं। तो कहां घूम रहे हो यार? डिस्क्राइब्स पूछा है मैंने, किसको? मैक्रो को। ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन अगर गलत करोगे ना पेपर के अंदर, तो मैं लैपटॉप के अंदर से घुस के मारूंगा, देख लो फिर अभी तो, ठीक है ना। अपना दिमाग आंखें खोल के बैठो, जिसको चश्मा लगा वो चश्मा लगा ले अपना, गलत मत करे क्वेश्चन। मेरे को मतलब अभी यार इतना इजी क्वेश्चन था, मैंने डिस्क्राइब पूछा है, वो नहीं कर पाए। कोई डायरेक्ट बोल रहा है, कोई कंपटीशन, कंपिटिटिव एनवायरनमेंट मैंने कब पढ़ाया आपको, ठीक है। और सोशल, सोशल की तो बात ही छोड़ दो, भयंकर वाली पीड़ा आपको, ठीक है। उसके बाद अठारह की बात करते हैं, ये तो आज ही करवाया मैंने। बाय विच एक्ट डूज, ठीक है, the government check the restrictive trades. अभी बोलो, अभी करो, आज ही पढ़ाया मैंने, आज ही।
प्रतीक्षा देगी आंसर, तनीषा ने भी कर दिया है। और अभी जिस बंदे ने गलत किया ना, क्योंकि आंसर सामने ही लिखा पड़ा है, जिस बंदे ने गलत किया ना उसकी तो ऐसी की तैसी। अरे कर दो आंसर, इतनी देर यार, क्वेश्चन तो मैं पढ़ देता हूं। वाह क्या बात है, दिति प्रिया ने भी सबसे पहले किया था आंसर, प्रतीक्षा ने। प्रतीक्षा आज वाली क्लास में थी, तनीषा भी थी। कर दो बेइज्जती, हाँ कर देता हूं मैं बेइज्जती अभी, ठीक है। अरे कितने कितनी अब कितना मैं बेइज्जती करूं यार, लगती नहीं है तुम लोगों को। ए ऑप्शन राइट है यार, यहाँ दिए भी रखा है। रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड की बात कर रहे हैं, इसके अंदर मोनोपोलिस्टिक रिस्ट्रिक्टिव, आज ही तो पढ़ाई है फुल फॉर्म। कहाँ गुग्गा मैडी यार, गुग्गा मैडी के दिन चल रहे हैं, तुम्हारी पूजा करनी पड़ेगी मुझे लग रहा है। तो उसके अंदर ट्रेड प्रैक्टिस की बात नहीं कर रहे थे यार, कैसे बंदे हो यार। ये ए आंसर राइट है यहाँ पर, ये बी क्यों बोल रहे हो? फेमा, इसका मतलब ये नहीं है कि आज फेमा पढ़ाया तो फेमा का सब कुछ होगा। को लीगल एनवायरनमेंट नहीं पढ़ाया मैंने, लीगल एनवायरनमेंट में ये भी आता और मैंने इसकी फुल फॉर्म भी अच्छे से पढ़ाई थी, और इतना तो लंबा चौड़ा काम भी नहीं था। एक बात बताता हूं, देखने से आप खुद पढ़ोगे ना वो बात अलग है, देखने से भी बहुत सारी चीजें याद रखना सीखो, तभी NET/JRF क्रैक होगा। इंडस्ट्री की तो बात ही छोड़ दो, एलपीजी की बात करेगी, इंडस्ट्री पॉलिसी है जो, इसके अंदर तो अलग सिस्टम है, और ये 91 वाली बोली गई है यहाँ पर, ठीक है, ये भी तो ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। उसके बाद बात करते हैं 19 नंबर की, ये देखो ये फुल फॉर्म थी, ये फुल फॉर्म थी, अब करवाओ बेइज्जती अपनी, ठीक है, मोनोपोलिस्टिक रिस्ट्रिक्टिव। अरे ये देखो पॉलिसी की बात नहीं है तनीषा, पॉलिसीज नहीं प्रैक्टिसेस। करो करो आंसर करो जल्दी से, करो करो करो, इतने टाइम थोड़ी होता है, इतना टाइम थोड़ी होता है।
एक मिनट में ना देख लूं, एक चीज देख लूं। हाँ नहीं नहीं ऑप्शन ए। अच्छा सर इतनी देर करेंगे तो साठ क्वेश्चन आज रात खत्म नहीं होंगे। अरे भाई मैं क्या करूं, आंसर ही नहीं कर रहा कोई बंदा, ठीक है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, तो रात पढ़ने तो कोई बात नहीं, रात अपनी है ना, किसी की थोड़ी है, ठीक है, किसी की थोड़ी है, समझाना भी है आपको क्वेश्चन है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि साठ मिनट में कवर करके साठ के साथ क्वेश्चन चला जाऊं, समझा भी तो रहा हूं ना साथ में। विच अमंग, देखो यहाँ मोनोपोलिस्टिक ट्रेड प्रैक्टिस की बात की है, अरे प्रैक्टिस की बात है, मोनोपोली ट्रेड प्रैक्टिस की, तो कितना यार, कितने, अब मैं क्या ही बोलूं आपको यार, क्या ही बोलूं, कोई बच्चा ऐसा नहीं है जिसने ये क्वेश्चन आंसर सही दिया हो, ठीक है, पहली बार में। और स्वीटी ने आंसर बोला नहीं नहीं ऑप्शन ए है, बाद में इन्होंने सही बोला है, मतलब तो A option is the right है यार। देखो मोनोपोलिस्टिक प्रैक्टिस की बात की जा रही है ना, मोनोपोलिस्टिक अभ्यास की, अभ्यास में आप मैन्युफैक्चरिंग करोगे बेटा, क्वेश्चन के अंदर ही आंसर है आपका, मैन्युफैक्चरिंग करोगे, सेलिंग नहीं करोगे, सेलिंग तो मतलब बेचोगे सामान को, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर प्रैक्टिस करोगे, ट्रेड प्रैक्टिस की बात है, किसी एक चीज को बनाओगे ना खुद उसके ऊपर, खुद एक चीज को बनाओगे उसकी चीज की बात है। दिति प्रिया मुंह कैसा बना रही हो, ए ऑप्शन राइट है यहां पर। और सेलिंग, एक चीज को सेल करना मोनोपोलिस्टिक कदाचित नहीं हो सकता। आप मान लो आप दुकान बना ली आपने, आप कैंपा कोला बना रहे हो या खुद एक ही बंदा उस चीज को बेच रहा होगा, जो कंपनी वाला बनाता है वो तो मोनोपोलिस्टिक होगा, ठीक है ना। जो बंदा बना रहा है एक ही चीज को पूरे देश में मेरे से बिना कोई नहीं बनाएगा और वो मन चाहा रेट ले लेगा, ठीक है। लेकिन वन प्रोडक्ट को सेल करना गलत चीज थोड़ी है। आप दुकान खोल लो, आप कुरकुरे बेचने लग जाओ, मेरे लिए भी लेना एक, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं लिमिटेशन टेक्निकल, ये तो आएगी नहीं, ये क्वेश्चन है। और डी का ऑप्शन कौन कौन बोल रहा था, किसी की रेंज आकाश ने और तनिषा ने डी ऑप्शन क्यों बोल रहे थे यार?
डी ऑप्शन क्यों बोल रहे थे? कंपटीशन है, आप गलत तरीके से कंपटीशन थोड़ी कर रहे हो। गलत तरीके से कंपटीशन का मतलब अलग चीज होती है, कंपटीशन के अंदर मोनोपोली आएगी नहीं। जब आप कंपटीशन ही कर रहे हो, मोनोपोली कौन सी रह गई? मोनोपोली रह कहां गई जब आप दूसरों से कंपटीशन कर रहे हो? बताओ, दो लोग हैं, ये भी ए बंदा है और ये बंदा बी है, जब आप आपस में कंपटीशन कर रहे हो तो मोनोपोली कहां रहेगी यार? थोड़ा सा भेजे का इस्तेमाल करो यार। लिमिटिंग, अरे भाई यार सीमित रूप से कर रहे हो तो कर तो रहे हो ना कंपटीशन। मोनोपोली का मतलब एक का अधिकार होता है एक बंदे के पास, एक का अधिकार, एक बंदा काम कर रहा है, दो बंदे नहीं कर रहे वहां। अगर इकोनॉमिक्स वाली बात पे आ जाओगे ना, कंप्लीट कहाँ कह रहे हैं। अब एक बात बताओ, मोनोपोली की बात पे आ जाओगे ना तो ओलिगोपोली भी होता है बेटा। ओलिगोपोली जिसमें फ्यू क्या होते हैं हमारे, बेचने वाले और खरीदने वाले होते हैं, वहां आ जाओ। अगर बोल रहे हो ना कंप्लीट की बात नहीं है तो वहां आ जाओ। तो बेटा यहाँ बात इस चीज की है, प्रैक्टिस की है। प्रैक्टिस किस तरीके से होती है? जब आप लोग डॉक्टर ऑपरेशन करता है, प्रैक्टिस करता है अपनी डड्डू के ऊपर करता है किसी, आप भी कुछ प्रैक्टिस करते हो तो लिखोगे करोगे ना मैन्युफैक्चरिंग चीजें, तो ये चीज आएगी वहां पर। उसके बाद ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, अब बोलो इंडस्ट्रियल जो पॉलिसी रेजुलेशन कब पास हुआ था? अब तो बता दो। वाह, तालियां मार दो आकाश के लिए। जल्दी जल्दी बताओ जल्दी। स्वीटी सिंह ने बोल दिया है जल्दी यार, आप ही आंसर नहीं जल्दी करते हो, मैंने क्वेश्चन कब का निकाल रखा है, आप आंसर जल्दी नहीं करते हो, फिर देर तो लगेगी ना। अब बच्चे यहाँ मेरे को गुस्सा लगता है फिर कि मतलब इतना इजी क्वेश्चन था, कुछ बच्चों ने वो भी गलत किया है। अरे यार सीधा लगा लो, उन्नीस सौ सैंतालीस में तो भारत आजाद हुआ था, कौन सी पॉलिसियों की बात कर रहे थे तब? उन्नीस सौ छप्पन आंसर इसका राइट है, छप्पन वाला आंसर इसका राइट है एकदम, ठीक है ना। जिस जिस बच्चे ने बी बोला है उसका तो राइट है। जूम विच असी शो, अरे नहीं होते आप शो जूम के अंदर, तो छप्पन वाला आंसर राइट है, उसके बाद की तो बातें छोड़ दो, उन्नीस सौ निन्यानवे की तो बात ही छोड़ दो, सैंतालीस में तो भारत आजाद हुआ था, तो इंडस्ट्रियल पॉलिसी के जो रेजुलेशन थे वो कैसे पास हो जाते उस टाइम पर, ठीक है। उसके बाद पकड़ में आएगा कुछ लगा लो।
1956 के अंदर बनाया था सिस्टम। तो काश ध्यान रखना आगे से, उन्नीस में तो मतलब स्टार्टिंग भी नहीं हुई थी इन चीजों की। उसके बाद लिजीज फेयर पॉलिसी, और मैंने पढ़ाया था, कोई भी बच्चा मना करेगा तो कान के नीचे आएगा सौ की स्पीड में, ठीक है। कोई बच्चा मना करेगा ना कि ये मैंने लिजीज फेयर पॉलिसी नहीं पढ़ाई, तो कान के नीचे डेढ़ देनी आएगा। अब अब करो इसका हल। सोशलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम है, कैपिटलिस्ट सिस्टम है, ये तीनों चीजें पढ़ाई थी मैंने आपको, कम्युनिटी कम्युनिटीज वाली नहीं पढ़ाई थी। तो जल्दी से जल्दी आंसर करो यार, इतना टाइम कौन लगाता है यार। लेजीज फेयर पॉलिसी की बात है यार, जो मैंने टीचिंग में भी पढ़ाई थी आपको, याद करो, क्या पता। अच्छा दे दूं कान के नीचे, स्वीटी बोल रही है कान के नीचे लगा दो, ठीक है। तनिषा ने दे दिया आंसर, आकाश ने दे दिया, स्वीटी आंसर करो, कान के नीचे आएगी नहीं तो फिर पक्का आएगी अब तो। मुझे लगता है स्वीटी का दिल कर रहा है आज पिटने का। <laughs> पहली बार क्लास में आया ना तो <laughs> दिल कर रहा है पिटने का। वाह होनहार बच्चों वाह। हम्म, पिटने की बात पे अभी स्वीटी राइट आंसर कर रही है, ठीक है। प्रतीक्षा कहाँ खो गए आप, के दे दिया इन्होंने आंसर। जल्दी करो यार, जल्दी जल्दी आंसर करो, भूख लगी हुई है, खाना खाना मुझे भी। तो कहाँ गए प्रतीक्षा? प्रतीक्षा आपकी प्रतीक्षा हो रही है, पता नहीं है सर ये वाला। अरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको पढ़ाया था लिजेज फेयर की बात करते हैं, जिसके अंदर बोला था लिजेज फेयर होता क्या है। जब बात करते हैं रिफ्लेक्टिव लेवल की, टीचिंग में पढ़ाया था, ये बात आपको अच्छे से समझाई थी। जब बंदे की पूरी बुद्धि काम करने लग जाती है वो सोशलिज्म होता है, सामाजिक काम करते हैं, इसके अंदर गवर्नमेंट वाले सारे के सारे काम होते हैं, गवर्नमेंट अपने हैंडल से काम करती है, वो चीज नहीं आती है। कम्युनिटी की बात ही छोड़ दो, ये तो हम लोगों ने पढ़ा ही नहीं है इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर। अब बचते हैं दो ऑप्शन, इसके अंदर दोनों चीजें आती हैं मिक्स के अंदर, कैपिटल और सोशलिज्म, और बचता है बी ऑप्शन। बी ऑप्शन के अंदर जब बंदा खुद पैसे लगाना स्टार्ट कर देता, अपनी बुद्धि को यूज करना स्टार्ट कर देता है, और इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर ये चीजें मैंने तीन पढ़ाई थी। बी आंसर राइट आंसर है, जिसको लेजीज फेयर पॉलिसी भी बोला जाता है। मैंने बहुत ही प्यार से पढ़ाया था, पर आप लोग इसको भी गलत कर रहे हो। B option is the right option है, ठीक है। उसके बाद चलो बाईस नंबर पे अभी देखते हैं, अभी देखते हैं क्या गुल खिलाते हो। विच ऑफ विच एक्ट रिफ्लेक्ट, मैं बोलूंगा नहीं कुछ, समझदार बच्चे हो। अरे वाह, तनिषा ने, आकाश ने, दिति प्रिया ने, स्वीटी ने। गलत बात है ना ये तो, ये तो बात गलत है ना। आप आंसर सही कर रहे हो कुछ बच्चे और कुछ गलत कर रहे हैं। जब मैंने सही पढ़ाया तो आंसर भी सही करो ना। मैंने आज ही पढ़ाया था आपको, कंपटीशन एक्ट है वो, वो, वो चेंज हो गया था इसके एम आर टी पी के, तो B answer is the right answer है। तो याद रखना है इसको, ठीक है। रिप्लेस कौन से एक्ट में किसको रिप्लेस किया गया था, तो ये वाला जो बी आंसर है वो राइट आंसर है। अभी तो ट्रेड ट्रेड कर रहे थे ना, तो वही चीजें तो हैं, कंपटीशन के अंदर भी वही चीजें आई हैं। देखो यार मोनोपोलिस्टिक की बात है सर जी, प्लीज एक डाउट क्लियर कर दीजिए। लिजीज फेयर पॉलिसी तो पॉलिटिकल में आप बोले थे ना, पॉलिटिकल, अरे बच्चे पॉलिटिकल के अंदर प्लानिंग के अंदर पढ़ाया था मैंने आपको, ठीक है, लेकिन कहाँ पढ़ाया था पॉलिटिकल के अंदर? देखो मैंने कहाँ पढ़ाया था पॉलिटिकल के अंदर, वो तो प्लानिंग को बोला था मैंने कि इसको लिजीज फेयर बोला जाता है किसी भी चीज की। देखो लिजीज फेयर का मतलब क्या है, लेजीज फेयर है ना जो, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है विवेकता से काम लेना, विवेकता से काम लेना, बुद्धि से काम लेना, ठीक है। जब बुद्धि से काम लेते हो ना तो वो प्लानिंग के अंदर भी आएगा, वो रिफ्लेक्टिव लेवल के अंदर भी आएगा, और, और किसके अंदर आएगा, जहां पर आप अपना खुद का प्राइवेट चीजों का यूज करते हो, ठीक है, उसके अंदर आएगा। तो सब जगह पे ऐसा नहीं है कि अगर आपको लेजेज फेयर मैंने एक चीज के अंदर पढ़ा दिया तो हाँ एक चीज के अंदर पढ़ा दिया तो मतलब वहीं आएगा, ऐसा नहीं है। एंटी वाले ऐसा नहीं करेंगे। तो ये इसका बी आंसर है। आगे देखो, which policy concern with the revenue through the taxation, तो ठीक है जल्दी से जल्दी बता दो, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना बच्चे, कंफ्यूज नहीं होना। तेईस क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, तनिषा ने आंसर कर दिया है, वाह तालियां मार दूं मैं आकाश के लिए। आकाश मेरा दिल कर रहा है तगमा दे दूं आपको, इतनी मुझे ना अच्छा नहीं लग रहा, सच बोल रहा हूं, इतनी गंदी परफॉर्मेंस नहीं चाहिए बच्चे मुझे।
ठीक है ना। मैंने सब कुछ सर, मैं जल्दी से आपको गलत, यार गलत नहीं करना, टैक्सेशन की बात है, थ्रू द टैक्सेशन पैटर्न मैंने बहुत ही डीपली आप बच्चों को समझाया कि इसके अंदर दो चीजें आज भी पढ़ाई थी कि ये इंटरेस्ट रेट को बताता है और किसको बताता है, मनी की सप्लाई को कंट्रोल करता है। इसके अंदर एक्सपेंडिचर किए जाते हैं और टैक्सेशन का यूज किया जाता है, दो चीजें होती है। तो B answer is the right answer है, कैश पॉलिसी अलग चीज होती है, तो दोनों के अंदर का आंसर था, ठीक है। Physical policy the right answer है। तो थोड़ा सा कंट्रोल, इतना जल्दी एनटीए के यूजीसी पेपर के अंदर मत करना, कल को मेरी नाक कटवा के रख दो, यहीं पर ही बहुत बुरा हाल है आपका। तो तो मुझे लगता है कि मुझे चाहिए कि आपको 20-20 क्वेश्चन या 30-30 क्वेश्चन डेली करवाऊं, जो जो यूनिट कवर हो चुकी हैं, जैसे टीचिंग हो चुकी है या और, मतलब आपका तो बुरा हाल है यार, पढ़ते नहीं हो आप। एग्जाम हो गए हैं ना आपके, दिति प्रिया बताना आपको, आकाश, दोनों के हो गए हैं ना एग्जाम? अभी अभी बस आ जाओ, इधर आ जाओ, ठीक है, इधर आ जाओ। और सब लोग हैं जो paper 2 है, जिन्होंने ज्वाइन करना है ना, जल्दी ज्वाइन कर लो, ठीक है। एक दो दिन और देखूंगा, नहीं तो मैं अलग ग्रुप बना दूंगा जिन जिन बच्चों ने अपना सिस्टम प्रोसीजर पूरा कर दिया है, ठीक है। और मैं एक बात बता देता हूँ, जितना भी मैं करवाऊंगा, चाहे मैं इस आने वाले एग्जाम तक आपकी 5 से 7 यूनिट या 10 के 10 यूनिट कवर करूं, जितना मैं करवाऊंगा ना उसमें से एग्जाम आएगा, सीधी सी बात है। जितना मैं पढ़ाऊंगा, क्योंकि मैं डीपली पढ़ाता हूं और आपके समझ आएगा। बहुत सारे बच्चे तो ऐसे हैं कि दिसंबर के लिए ज्वाइन किए हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने अभी अपना निकालना है पेपर। <clears throat> तो बताओ इसका, बताओ प्लानिंग कमीशन कब आया था? प्रतीक्षा ने भी वैसे ये क्वेश्चन मैंने करवाया नहीं है, आपकी नॉलेज के लिए है, ठीक है। प्लानिंग कमीशन कब आया था? अरे सेटअप कब हुआ था उतना बताओ मुझे, ठीक है ना, ज्यादा नहीं, ठीक है ना। सेटअप कब हुआ था उतना बता दो, क्योंकि ए ऑप्शन बिल्कुल गलत है इसका। ए ऑप्शन के अंदर तो ये पास हुआ था बस, सेटअप कब किया था up to in the India, set कब हुआ था वो बताओ बस। इसको एक्सेप्ट कब किया गया था उतना बता दो मुझे तो।
देखो यहां पर सेट अप की बात की गई है, ठीक है, बनाया गया था उसकी बात नहीं की गई है कि स्थापना की गई थी उसके बाद अप्लाई कब किया। तो बहुत सारा ऑप्शन नंबर, हाँ बच्चे बता रहा हूं ना, <clears throat> देखो ऑप्शन नंबर ए भी आपका सही है, ऑप्शन नंबर बी भी आपका सही है, ठीक है। और सेटअप जो किया गया था अप टू इंडिया के अंदर, पूरी इंडिया के अंदर, जो भारत में इसका बनाया गया था 1950 को, 15 मार्च 1950 को बनाया गया था। वह सेटअप पूरी इंडिया के अंदर कब सेटअप किया गया था? 1951 के अंदर। ये यहाँ इतनी सी प्रॉब्लम है कि आप क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान से नहीं पढ़ते हो, देख लेना चेक करके कि 1951 इसका आंसर है या करेक्ट आंसर कब है इसका, वो देख लेना, ठीक है। बाकी 50 भी जहां पर आ, मतलब इक्यावन ना दिया हो, दोनों दिए हो सर अंदाजे में ठीक है, हाँ अंदाजे में ठीक है, ए ऑप्शन भी सही है, गलत नहीं है। 15 मार्च 1950 के अंदर जो कमीशन था, planning commission of government of India, setup किया गया था, अप्लाई उन्नीस सौ के अंदर अप टू इंडिया के अंदर किया गया था। तो दोनों ऑप्शन राइट जैसे हैं, ठीक है, घबराने की जरूरत नहीं है। अब इसकी बात बताओ, आज ही पढ़ाया मैंने, आज ही पढ़ाया है, अब तो लाज रख लो मेरी, अब तो लाज रख लो यार, अंदाजे ना मारा करो बस, अंदाजे वाली बात गलत है बच्चे। चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये देखो, अब आपको एक बात और बता देता हूं, आ, मैंने करवाई दो चीजें इसके अंदर भी, ठीक है। पास कब हुआ था? पास हुआ था 1999 के अंदर, और अप्लाई कब किया था? अगर मैं यही क्वेश्चन को पूछूं फेमा अप्लाई कब किया गया था, तो ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा कि 1 जून 2000 पूरे को इसको पूरे भारत के अंदर लागू कर दिया गया था। और पारित कब किया गया था, पास कब किया गया था, पता ही आपको, ठीक है। अब आगे वाला बताओ, पीएलटी स्टैंड करती है किस चीज को? पीएलटी का फुल फॉर्म बताओ, पीएलटी, पी सॉरी पीएलआर की फुल फॉर्म आकाश ने कर दिया है। जल्दी जल्दी करो यार, जल्दी जल्दी करो, कब फिर रात डालोगे क्या? साढ़े दस तक मैंने सोचा था कंप्लीट कर देंगे, ठीक है।
ए ऑप्शन तो किसी हालात में ही नहीं हो सकता, ठीक है, इसके अंदर एम डाल रखा है क्योंकि आपको पता है पीएम की फॉर्म क्या होती है, प्राइम मिनिस्टर, तो एम भी आता है शॉर्ट फॉर्म में। ए तो पहले ही एलिमिनेट हो जाएगा, डी भी हो जाएगा, ठीक है, ये दो ऑप्शन बचते हैं, इन दोनों में से देख लो, प्राइस लीवरेज रेट हो सकती है या प्राइम, तो जो राइट ऑप्शन है आपका B option is the right option है कि प्राइम लेंडिंग रेट हो सकती है, क्योंकि ये किससे रिलेटेड होती है, प्राइम लेंडिंग रेट है जो आपकी इंटरनल जो बैंक मार्जिन होती है, जो ये वैसे जो बैंकिंग का क्वेश्चन भी बन सकता है और इसके अंदर भी बन सकता है हमारा जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसके अंदर, ठीक है। यहाँ सर अंदाजे में ठीक हो गया, अरे क्या बात है, दित्ती प्रिया होशियार बच्ची है। यहाँ देखो, अब यहाँ देखो आकर के कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, इसके अंदर सिग्निफिकेंट, जल्दी से जल्दी देखो कि सिग्निफिकेंट किसके लिए हो सकती है ये, देखो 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 जल्दी करो। मूवेबल प्रॉपर्टी हो सकती है, गुड्स हो सकती हैं, या इमूवेबल हो सकती हैं, पर्टिकुलर गुड्स एंड सर्विसेज हैं और ऑल गुड्स एंड सर्विसेज है। कंज्यूमर प्रोडक्शन किस तरीके से काम करता है उसके बारे में बताना है, और जल्दी से जल्दी बता दो कौन सा आंसर बच्चे यहाँ पर राइट हो सकता है। तनीषा ने, प्रतीक्षा ने, आकाश ने, दिति प्रिया ने और स्वीटी ने, सबने आंसर कर दिया है। जो आंसर राइट है हमारा डी आंसर राइट है कि सारी चीजों के लिए कंज्यूमर है प्रोटेक्शन एक्ट है वो क्या किया जाता है इसके अंदर यूज किया जाता है। ओनली मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी दोनों, मतलब जो चीजें आप हस्तांतरण कर सकते हो किसी को या नहीं भी कर सकते हो, जैसे पैसा टक पैसा आ जाता है मूवेबल, इमूवेबल जो ट्रांसफर नहीं कर सकते हो, ये कैश आ जाता है इसके अंदर पर्टिकुलर चीजों, अरे पर्टिकुलर क्या है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन तो सभी चीजों के लिए होगा ना, तो D option is the right option है ऑल गुड्स एंड सर्विसेज के लिए। अकॉर्डिंग टू देखा जाए 2019 के एक्ट के अकॉर्डिंग जो अमेंडमेंट हुई है किसमें, उन्नीस सौ जो छियासी वाला एक्ट था, तो बहुत सारी चीजें, बहुत सारी चीजें आ चुकी हैं। पहले वाला एक्ट भी ऑल सर्विसेज और गुड्स के लिए था और आज वाला भी है। आ, अब देखो और ध्यान से क्वेश्चन, ध्यान से, ठीक है, ध्यान से, और तीन मिनट रह गए हैं, तीन मिनट के बाद दो क्वेश्चन कर ही लेते हैं, तीस तक तो कर ही लेते हैं ना, उसके बाद तीस क्वेश्चन और रह जाएंगे, जल्दी से जल्दी करवा देंगे। ज्वाइंड ए ऑप्शन तनिषा ने भी बोला है, नाउ ए।
मैंने कुछ लिखा नहीं स्पेसिफिक चीजों के बारे में, पूछा ही नहीं गया कुछ, आइडिया नहीं है सर। आइडिया क्यों नहीं है आपको? इतना ही नहीं पता कंज्यूमर के कितने राइट हैं, कंज्यूमर प्रोटेक्शन के अकॉर्डिंग कितने राइट हैं। स्वीटी आपको इतना ही नहीं पता कि कितने राइट हैं आपके, सुनने का राइट, देखने का राइट, कितने राइट हैं आपके, इंफॉर्मेशन का राइट है। आकाश ने, तनिषा ने, दोनों ने ए बोला है और दिति प्रिया ने सिक्स बोला है, जो कि बिल्कुल राइट आंसर है। अब ये मत बोल देना सर आज आपने आठ पढ़ाए हैं, अरे पागलो यहाँ मैंने लिखा थोड़ी है दो हज़ार उन्नीस के अकॉर्डिंग। अगर कुछ स्पेसिफिक अमेंडमेंट नहीं दी हुई तो पुराने वाला, ठीक है ना, कुछ चीजें नहीं दी हुई तो पुराने वाला चलेगा। छह वाले हमारे हैं, आज के टाइम पे आठ हैं, वो बात अलग है। मैंने ये तो नहीं बोला बीच में कि कौन से एक्ट की बात की जा रही है, तो नहीं बोला तो पुराने वाले एक्ट की बात है। अगर नए वाले का बारे में स्पेसिफिक लाइनें पूछी हैं तो बोलोगे, नहीं तो देखो, ठीक है। और ये देख लो एक मैडम है ना, मतलब मेरे को इस मेरे साथ ही काम कर रही थी और मेरे को ही अपने नए ग्रुप बना के उनमें से ब्लॉक कर दिया और मेरे को बोल रही है सर पुराना ग्रुप है ना ब्लॉक कर दो। इतने तेज लोग हैं ना, पूछो मत। तो सिक्स वाला आंसर है वो राइट आंसर है। सिक्स वाला जो आंसर है वो क्या है, बिल्कुल ही राइट आंसर है इसके अंदर। तो ठीक है ना। उसके बाद बात करते हो अट्ठाईस नंबर की, उनतीस नंबर की बात करते हो। हाँ उनतीस वाला होता तो एट होता, ठीक है, मैंने आज पढ़ाए हैं आपको। वैसे सिक्स राइट आंसर है, अगर कुछ पूछा ना गया हो, वैसे ऐसे आसान ऑप्शन आते नहीं है। तो आगे देखो आगे, ठीक है, एक बार ना रीज्वाइन कर लो सारे क्लास, रीज्वाइन कर लो, बाद में देना, बाद में लगाना आंसर, रीज्वाइन करो, खींच दो काम को, अभी तो टाइम है, बाद में फिर जल्दी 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 आंसर करो आके सब लोग। डायरेक्ट मैसेज करना मुझे, ठीक है ना, डायरेक्ट मैसेज करना मुझे। सारे ही सही, सारे ही सही लग रहे नहीं, फिर बताओ ना, जल्दी से जल्दी बताओ कौन सा राइट है। अरे बताओ ना, कहाँ गए सब लोग? D option.
सी ऑप्शन, कोई डी बोल रहा है, कोई सी बोल रहा है। चलो जी देख लेते हैं क्या है। हाँ जी ठीक है, यहां पर बात की गई है under the consumer protection act the right of consumer do not the include to, मतलब किस चीज का राइट नहीं है, किस चीज का राइट नहीं है, प्रेजेंटेड या सेफ्टी का या चूज का या इंफॉर्मेशन का। तो C option is the right option है। चॉइस का राइट मैंने आपको पढ़ाया था, सेफ्टी का भी पढ़ाया, चूज का। नोट वाला पूछा है बच्चे, नोट वाला तो बताया ही है ना, नोट वाला कौन सा है, तो C option is the right option है। कौन सा? C option is the right option. उसके बाद आगे पढ़ते हैं, तीस नंबर की बात करते हैं। तीस नंबर में क्या है कि when the seller manipulating the price, seller जब मैनिपुलेट करता है प्राइस को, उस टाइम पर कौन सी चीजें काम करती हैं, देख लो यहां से, इम्पोर्टर या unfair trade practice, restricted price, कौन सा वाला ऑप्शन सही है यहाँ पर? सब लोग दोबारा आंसर करना है एक बार, वो पुराने वाले दिख रहे हैं मुझे, सब लोग दोबारा आंसर करो। स्वीटी ने सी किया है, तनिषा ने बी किया है और स्वीटी ने सी किया है, आकाश ने बी किया है। तो आंसर जो राइट है वो हमारा सी है बच्चे। देखो इसी एक्ट के अंदर ही ये सारी चीजें देखी जाती हैं, अनफेयर ट्रेड की जो प्रैक्टिस है, जो ये वाला है ना रिस्ट्रिक्टिव, जिस चीज के, जिस चीज के लिए रोका जाए, अगर वो चीज करोगे तो देखा जाए वो रिस्ट्रिक्टेड चीज है। जो चीज मैनुपुलेट कर रहे हो, जिस चीज के ऊपर पहले रिस्ट्रिक्ट लगी हुई है या रोका जाता है, प्रतिबंध लगा हुआ है पहले से, अगर आप वैसी चीजें करोगे तो समझ लो आप, ठीक है। तो C option is the right option है यहाँ पर। आगे इकतीस नंबर वाला देखो जल्दी से जल्दी कि reappointment the same person is member, मतलब जब भी आप रिपोर्ट करते हो तो किस तरीके से दोबारा आप उस चीज को नियुक्त करते हो, वो चीज देखो यहाँ पर। Which of the following, which of the following form can reappointment the same person at the member, ठीक है। देख लो यहाँ कौन सी चीज है, उसी व्यक्ति, हिंदी में देख लो, निम्न में से कौन सा मंच उसी व्यक्ति को अपने सदस्य के रूप में नियुक्त कर सकता है, कौन सा?
सी, अरे कोई भी नहीं कर सकता, ना तो नेशनल वाला कर सकता, ना स्टेट वाला, ना डिस्ट्रिक्ट वाला, ठीक है। रीअपॉइंटमेंट नहीं कर सकता कोई भी बंदा जो एक बार पहले रह चुका है, उसको री नियुक्त नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है वो डी है, ठीक है, नन ऑफ द अबव। उसके बाद बत्तीस नंबर की बात करते हैं। अब यहाँ पर आंसर करो सब लोग, सब लोग आंसर करो जल्दी से जल्दी। कंप्लेंट है जो पांच लाख की, लेस देन, कम से कम पांच लाख होनी चाहिए। सब लोग मैसेज करो, दोबारा से मैसेज करना एक बार, बत्तीस लिखकर मैसेज करना, थ्री टू लिखकर मैसेज करना सब लोग, ठीक है। बाकी कहाँ चले गए हैं, कहाँ है वो प्रतीक्षा और वो भाग गए क्या? अरे क्या हो गया था ये, मतलब रुक गई थी क्या क्लास, रुक गई थी क्या एक बार क्लास रुक गई थी क्या? चलो इसका आंसर करो जल्दी से जल्दी। वॉइस आ रही है ना सबको क्लियर? मुझे लगता है नेटवर्क लो हो गया था। वो बच्चे बोल रहे हैं उनकी क्लास रीज्वाइन नहीं हो रही थी। कर लो कर लो, ज्वाइन कर लो सब लोग।
मेरे क्वेश्चन तीन क्वेश्चन छूट गए, अरे कोई बात नहीं, रिज्वाइन कर लो, हो जाएगी। दिति प्रिया दिख रहा है अभी? बीच में कई बार प्रॉब्लम हो जाती है यार, आपके नेटवर्क की प्रॉब्लम है या मेरी साइड तो नहीं है, मेरी साइड तो अच्छे से चल रहा है। हाँ चलो ठीक है, इस इस क्वेश्चन का आंसर करो सब लोग, बत्तीस क्वेश्चन का। हाँ हुई है अभी, इस क्वेश्चन का आंसर करो सब लोग। लो क्लास बन गई है सर प्लीज इकतीस उनतीस, अरे कोई बात नहीं, रिकॉर्डिंग मिलेगी इसकी, टेंशन मत लो। इकतीस बत्तीस टाइम लग जाएगा ना, तीस वाला ये करो पहले सब लोग। ये तो मैंने आज ही पढ़ाया यार, आज ही पढ़ाया आप लोगों को प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर। ए ऑप्शन तनिषा बोल रही है, आगे पढ़ो, आगे जल्दी जल्दी बढ़ो, जल्दी से जल्दी करो आगे आगे। ठीक है ठीक है, A answer is the right answer है, A answer is the right answer है कि पांच लाख या उससे कम वाले लोग कहाँ करते थे, जो पुराने वाला एक्ट था वो करते थे स्टेट लेवल से। पांच लाख से लेकर दस वाले करते हैं किसके अंदर, जो हमारा आता है कौन सा स्टेट वाला, ये डिस्ट्रिक्ट वाला है सॉरी पांच लाख वाला, और स्टेट वाला आएगा पांच से दस, और दस से लेकर आगे वाले हैं जो लोग नेशनल के अंदर इंक्लूड किए जाते हैं। तैतीस नंबर वाला बताओ अब जल्दी से जल्दी, एक करोड़ हो तो उसको कहाँ लेंगे, एक करोड़ वाले को कहां पर लिया जाएगा, एक करोड़ वाले को कहां पर लिया जाएगा, जल्दी से जल्दी बोलो। बी पे बोल रहा है कोई बच्चा, कौन सा एक्ट है नए वाले के अकॉर्डिंग, बच्चे नए वाले के अकॉर्डिंग, न्यू वाले के अकॉर्डिंग, लेस देन लिखा है ना, तभी तो बोल रहा हूं ना, समझ जाना चाहिए आपको, लेस देन की बात कर रहे हैं ना। अगर अगर एक बात बताओ, अगर मोर देन लिखा होता तो पुराने वाले एक्ट के अंदर जाता नेशनल में, ठीक है। अगर लेस देन लिखा तो बच्चों समझ जाओ कि बात कर रहे हैं नए एक्ट की और डिस्ट्रिक्ट की, वो ये थोड़ी लिख के देंगे आपको, पॉइंट ही नोट करने पड़ेंगे आपको, समझ गए हो ना कि लेस देन लिखे है ना एक करोड़ से, तो यही लिए मैंने ये दोनों क्वेश्चन साथ में डाले हैं। लेस देन डाला हुआ तो डिस्ट्रिक्ट के अंदर आएगा, ठीक है। अगर बीच की बात की जाए तो दस की बात की जाए तो समझ जाना, ठीक है। आगे एक करोड़ से लेकर दस करोड़ तक की बात करें तो स्टेट में आ जाएगा, दस करोड़ से आगे बीस करोड़ पच्चीस करोड़ आगे उससे ऊपर की बात करें नेशनल के अंदर आ जाएगा। समझ गए हो ना क्या समझाना चाह रहा हूं। उसके बाद इसकी बात, आ, ये वही ऑप्शन है, दस करोड़ की बात करें, हाँ दस करोड़ की बात करें तो कहाँ आएगा बताओ।
समझ आ रहा है प्रतीक्षा आपको? आज वाली क्लास आपने देखी है, समझ आई है प्रतीक्षा, तनिषा? स्टेट, हाँ बिल्कुल, यहाँ पर स्टेट वाला आएगा, ठीक है। दस करोड़ से ऊपर की बात करते, अब तो नए की बात है ना, ठीक है। दस करोड़ या उससे ज्यादा की बात की है या उससे कम की बात की है, तो दस करोड़ है या उससे थोड़ा कम होगा, या दस करोड़ है, देन तो स्टेट के अंदर आएगा, ठीक है। एक करोड़ की बात की है या उससे कम की बात की है, वो कहाँ आएगा? वो डिस्ट्रिक्ट में आएगा। दस करोड़ से मोर की, यहाँ मोर लिखा होता दस करोड़ से, तो भाई सीधा इसके अंदर जाता, नेशनल के अंदर जाता। आगे बात करते हैं इसकी, पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, the consumer has to right to get compensation, compensation against unfair trade practice. Unfair जो एमआरपी वाला वो है ना अपना एमटीआरपी वाला, वो इंपॉर्टेंट एक्ट है, वो थोड़ा करना चाहिए आपको। दोनों एक दे दिया आपने, कौन सा एक दे दिया मैंने? दोनों एक दे दिए आप। ये अलग अलग हैं सारे बच्चे, अलग अलग हैं सारे। देखो यहाँ दस करोड़ की बात है, यहाँ एक करोड़ की बात है, यहाँ पांच लाख की बात है। सी डी नहीं, वो नहीं, ये ऑप्शन इसमें क्या गलत है? ऑप्शन सी और डी सेम है। अच्छा अच्छा अच्छा, ये ऑप्शन गलत हो गया क्या? अच्छा तो कोई नहीं, आप आंसर कर दो ना, कौन सा आंसर है। चलो इसको छोड़ दो यार क्वेश्चन को, अगेंस्ट टू अनफेयर की बात कर रहे हैं तो कौन सा, हाँ ठीक है ना, सीक मतलब अनफेयर के अगेंस्ट आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपको आ, क्या करोगे यहाँ पर, मतलब जो भी आपका अधिकार है आप प्राप्ति करोगे, निवारण करोगे किस चीज का, ठीक है ठीक है, सेफ्टी वाला नहीं आएगा यहाँ पर। तो उसके बाद गलत हो गया थोड़ा आंसर भी इसका, हाँ बी इसका राइट है, ठीक है। पैंतीस छत्तीस वाले की बात करते हैं, छत्तीस वाले, what is the most widely used tool the monetary policy? Monetary policy का जो वाइडली रूप से यूज किया जाता है वो कौन सा है? ओपन, छत्तीस का बी, आकाश ने भी, सबने बी बोल दिया, हाँ सही है, बी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। बी के अंदर क्या कि ओपन मार्केटिंग है जो मॉनेटरी पॉलिसी का ऐसा टूल है, इशूइंग द नोट ये तो आएगा नहीं, डिस्काउंट रेट है, तो बी बच गया तो यही आएगा। सैंतीस नंबर वाला करो अब, फटाफट करो, सैंतीस नंबर वाला करो फटाफट।
प्रतीक्षा ने बोला है, आकाश आपने सी बोला है, प्रतीक्षा ने ए बोल दिया, ठीक है, तनिषा ने सी है, अदिति प्रिया ने। अब एक बात बताओ, रेपो रेट क्या थी? रेपो रेट जिसके ऊपर आरबीआई से कमर्शियल बैंक क्या लेता है, लोन लेता है और कुछ ना कुछ चीजें गिरवी रख देता है, ठीक है, कुछ ना कुछ चीजें क्या रख देता है, गिरवी रख देता है, उसको बोला जाता है, ठीक है। आरबीआई देता है शॉर्ट टर्म के लिए लोन, हाँ फॉर द शॉर्ट टर्म, तो ये C option is the right option है, टेम्परेरी लोन जिसको बोला जाता है, आरबीआई देता है उस रेट पे कमर्शियल बैंक को, तो यही जो हमारा सी ऑप्शन है लैंडिंग, हाँ commercial, very good very good sir, ये सी होगा, मैं थोड़ा जल्दी पढ़ ली थी, ठीक है। आपने कौन सा लगाया था? देखो, when a bank need to cash to discount bill, discount exchange वाला तो कोई ऑप्शन ही नहीं था, मैंने करवाया भी नहीं था। When a bank the access cash they buy securities from the open market आएगा, सिक्योरिटी बेचता है या वो करता है, ठीक है। It rate can be offered by the their most valued customer to prime customer, ठीक है, प्राइम कस्टमर के लिए ऐसा कुछ नहीं है। सी बिल्कुल राइट था। सी सर मैं भी पढ़ा है लेकिन थोड़ा टाइम लगता है, ज्यादा मैं मेरा नहीं होता। सर मैं भी पढ़ा है लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा सर, जल्दी में मेरा नहीं होता। अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, पढ़ लो आराम से, मैंने तो टाइम दिया। सी ऑप्शन राइट है। सैंतीस नंबर, अच्छा छत्तीस सैंतीस, ये अठतीस नंबर है। When RBI does open market transaction regulate with, किस चीज को रेगुलेट करती है आरबीआई? किस चीज को रेगुलेट करती है आरबीआई, किसके द्वारा रेगुलेट करती है? देख लो अब आप। डी डी प्रतीक्षा बोली ए और आकाश डी, दिति प्रिया बोली बी, और अब मैं करूंगा बेइज्जती। अरे डी ऑप्शन राइट है, डी ऑप्शन राइट है ना, मनी की सप्लाई करने के लिए भी तो वो इसका यूज कर सकती है ना ओपन मार्केट का। देखो पैसे अगर भेजने हैं, दो काम है, इन्फ्लेशन ज्यादा है तो क्या करेगी, सिक्योरिटी बेच देगी, और इन्फ्लेशन को कंट्रोल हो जाता है। जब पैसे की कमी आती है, डिफ्लेशन आता है, तो मनी की सप्लाई को बनाने के लिए भी तो क्या करेगी, अपनी सिक्योरिटी वापस ले लेगी। तो बी और ए दोनों डी ऑप्शन राइट ऑप्शन है। आगे अट्ठतीस नंबर है, उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। चलो जो भी है, अब एक बीच में मिस्टेक हो गई है। अब ये बताओ, when the cash reserve ratio CRR is increase by the government, जब सीआरआर को इंक्रीज कर दिया जाता है उस टाइम पर क्या होता है? अब जल्दी से जल्दी बताओ, सीआरआर को जब इंक्रीज कर दिया, मैंने बहुत प्यार से समझाए थे ये उस दिन एक घंटा लगा के, अभी भी गलत करोगे ना, तनिषा ने, प्रतीक्षा ने, आकाश ने, और उसके बाद प्रतीक्षा आप अपना डायरेक्ट मैसेज कर लो, डायरेक्ट मैसेज कर लो, जल्दी करो यार, आगे और भी काम करने हैं मेरे को, पीडीएफ बनानी है आपके लिए कम्युनिकेशन की। कम्युनिकेशन की कल क्लास नहीं होगी, परसों मंडे को क्लास होगी विद एमसीक्यू, ठीक है, विद एमसीक्यू क्लास होगी, प्रिपेयर करके आना, ऐसे ही होगी जैसे ये क्लास हुई है अभी। B option very good, B option right है। जब आपको पता है सीआरआर है जो वो बढ़ा दी जाती है तो बैंक भी कम लोन लेंगे आरबीआई से, जब बैंक कम लोन लेंगे तो आगे भी लोन की कम सप्लाई करेंगे, ठीक है। इंक्रीज ये गलत हो जाएगा, नो इंपैक्ट हो ही नहीं सकता सीआरआर बढ़े और इंपैक्ट ना पड़े, ठीक है। उसके बाद, अ, इनिशियली द ऑटोमेटिकली डिक्रीज, ये भी कुछ नहीं है, और B option is the right option है। उसके बाद उनतालीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, चालीस नंबर की, और द बैंकिंग, हाँ क्लास लास्ट है, पहले करवा तो दिया सब कुछ, सब कुछ करवा दिया मैंने, और बस मॉडल वगैरह दो चार चीजें बची हैं वो कंप्लीट करवा दूंगा उसके अंदर, प्रोसेस वगैरह जो मैंने बहुत कुछ करवा दिया कम्युनिकेशन के अंदर भी, कम्युनिकेशन का वो पड़ा, इसका करो, इसका करो जल्दी से जल्दी। कम्युनिकेशन का मैंने क्या क्या छोड़ा है, टाइप सारे करवा दिए हैं, इफेक्टिव कम्युनिकेशन रह गया, क्लास कम्युनिकेशन रह गया, वर्बल नॉन वर्बल हो गया, इंटरकल्चरल रह गया वो करवा दूंगा, बैरियर्स है और मास वाला है, ठीक है, चार तो चीजें बची हैं। उसके बाद शाम को करवाऊंगा उसी दिन या उसके साथ करवा दूंगा। अब इसका ऑप्शन बताओ सब लोग, ठीक है, बैंक सेक्टर है coming under the service sector, very good, ठीक है, ये गलत तो नहीं किया किसी ने। मैन्युफैक्चरिंग कुछ बनाता है बैंक? नहीं बनाता। इंडस्ट्रियल नहीं होता। सर्विस प्रोवाइड करता है आपको, सबको पता है। Basel norms are the related to, Basel norms किससे रिलेटेड है अब ये बताओ जल्दी से जल्दी। बेसियल जो नॉर्म्स होते हैं किससे रिलेटेड होते हैं, ठीक है, इंश्योरेंस सेक्टर से, टेलीकम्युनिकेशन से, रियल इस्टेट से, या बिजनेस सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर से। बैंकिंग सेक्टर से, हाँ, D answer is the right answer है। इकतालीस नंबर है, which of the following is not a monetary tool, कौन सा इसके अंदर मॉनिटरी टूल नहीं है, जल्दी से जल्दी बताओ। इकतालीस नंबर का जल्दी से जल्दी बताओ कौन सा इसके अंदर मॉनिटरी, अ, जो टूल्स नहीं है मॉनिटरी पॉलिसी का।
सीआरआर होता है, एसएलआर होता है, ओपन मार्किंग होता है, डेफिसिट फाइनेंसिंग किसके अंदर होता है? फिजिकल पॉलिसी के अंदर होता है। तो सी ऑप्शन यहां पर है जो राइट हो जाएगा। उसके बाद बयालीस नंबर क्वेश्चन के अंदर पूछते हैं कि how much interest is pay by the RBI on the monetary money deposit under the CRR. अगर सीआरआर वाले जो पैसे देते हो आप आरबीआई को, तो कितना आपको इंटरेस्ट पे करता है, यहां पर बताओ जल्दी से जल्दी, कितना इंटरेस्ट आपको पे करता है सीआरआर के ऊपर। तनिषा ने दिया आंसर पिछला क्वेश्चन, हाँ तनिषा ने पहला आंसर दिया, प्रतीक्षा ने, उसके बाद दित्ती प्रिया ने, उसके बाद बी और सी। अरे वाह कमाल हो गई आकाश। ऑप्शन मैं बताता ना, अगर होते तो नीचे बोलता ना, ए का मतलब है ए एंड बी, वो लिखता ना। एक ऑप्शन का आंसर दो, एक ही ऑप्शन का आंसर दो आकाश, एक ही चीज का आंसर दो। बी बोलो, सी बोलो, ए बोलो, डी बोलो, एफ बोलो, जितने ऑप्शन है एक आंसर देना है यहाँ पर। गलत है सी आंसर। अरे सी आर आर पे आपको मिलता ही नहीं है कुछ, C R R cash reserve ratio होता है, उस पे मिलता ही नहीं है आपको आरबीआई से। आरबीआई आपको कुछ भी नहीं देता उस पे, उस पे कुछ भी नहीं देता, रिवर्स रेपो रेट पे देता है आपको, वो भी कम देता है किससे, रेपो रेट से, ठीक है। बैंक रेट के ऊपर आपको आ, क्या आपको देना पड़ता है, रिवर्स रेपो रेट होती है जो उसके ऊपर देता है। सीआरआर पे तो कुछ मिलता ही नहीं आपको। उसके बाद एसएलआर की बात करते हैं, एसएलआर वो होता है जो खुद के पास रखते हो, वो भी कई बार यूज करने के लिए आप उसको यूज कर सकते हो एसएलआर को, मतलब मुश्किल इमरजेंसी टाइम के अंदर। तिरतालीस नंबर है, who is the responsible for the supply of coin. Coin की सप्लाई करने के लिए कौन सा बंदा रिस्पॉन्सिबल होता है, अब पता करते हैं यहां से। मैंने करवाया था आपको, करवाया था ये भी जिस दिन पढ़ाया मैंने। एक रुपये का नोट, कॉइन और जो मतलब छोटे नोट होते हैं, एक रुपये का, दो रुपये का, पांच रुपये का, ये नोट कौन बनाता है और कौन इसको पब्लिश करता है, कौन आगे देता है, वो बताना है। मैंने इतना आरबीआई के बारे में पढ़ाया है नहीं। बी ऑप्शन राइट है, ministry of finance. Ministry of finance क्या करता है, एक रुपये के, पांच रुपयों के, दो रुपयों के ये नोट भी बनाता है, और सिक्के एक के, दस के हो चाहे कितने की भी हो, वो कौन करता है, दस के तो नहीं, खैर एक रुपयों का हो गया, या जितने भी कॉइन बनाता है, दस वाले तो आजकल चलते नहीं है ना।
Finance secretary is the तो होता है ना, हाँ यार, पर ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है ना, वो सिक्के बनाकर बेचती है या मतलब पब्लिश करती है। क्यों सर ये आंसर यो आरबीआई होगा? अरे नहीं होगा, चेक करना बच्चे। रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात कही है, who is the responsible, supply कौन करता है कॉइन को, कॉइन को सप्लाई करता है वो करता है हमारा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, बनाता भी ये है, आरबीआई नहीं आएगा इसका, ठीक है, ध्यान से देखना है। उसके बाद ये देखो, RBI increase the rate of interest in the situation of, कौन सी सिचुएशन के अंदर रेट ऑफ इंटरेस्ट को ज्यादा करती है बताओ। अब फंस हो गए सब के सब। अच्छा आगे बताओ ना, इस 44 नंबर का 44 नंबर लिख के बताया करो यार, 44 के आगे कुछ भी ए बी सी डी डालो अपना, ताकि मुझे पता लगे कि आप कौन सा बच्चा कौन सा। 44 का ए, ए गलत है ना सबका, ए नहीं है, B answer is the right है। जब इन्फ्लेशन बड़ा पड़ा है, हाई इन्फ्लेशन है, रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा थोड़ी होगी, लोग पैसा ही नहीं लेगा ज्यादा उसके ऊपर। रेट ऑफ इंटरेस्ट कब बढ़ाई जाती है? जब लोअर इन्फ्लेशन होता है और लोगों को प्रेरित किया जाता है पैसे वो करने के लिए कि जो डेवलपमेंट है ज्यादा किया जाए। हाई के ऊपर नहीं होता बच्चे, हाई के ऊपर तो सप्लाई को कम करता है, सप्लाई को कम करता है, तो दोनों सिचुएशन में ठीक हो सकता है, लेकिन लो के ऊपर ज्यादा सुटेबल ये ऑप्शन बैठता है, ठीक है, बी के ऊपर ज्यादा सुटेबल बैठता है। आगे 45 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, economic survey in the India publish by, अरे यार देखो देखो इंक्रीज है, आरबीआई इंक्रीज करता है रेट ऑफ इंटरेस्ट को, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट होगी, ठीक है, इसको कब इंक्रीज करेगा? जब हायर इन्फ्लेशन होगा। हायर इन्फ्लेशन है, लोगों के पास तो खुद के खाने के लिए पैसे नहीं है, वो सेव कैसे करेंगे, इंटरेस्ट का लालच कैसे करेंगे, उनको तो खुद की चीजें लेनी महँगी हुई पड़ी हैं। जब बीच का होता है या लोअर होता है उस टाइम पर रेट ऑफ इंटरेस्ट है कि लोगों को सेविंग के और मोड़ा जाए, ठीक है ना। जब आपको पता है कि मार्केट के अंदर सब्जी अस्सी रुपये किलो तो आलू हुए पड़े हैं, ठीक है, अस्सी रुपये किलो हमें मिलेगा तो हम बैंक में डिपॉजिट किया है हम, अरे वो बात तो अलग है ना, इंक्रीज रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं यहाँ पर, जो सेविंग वाली होती है। आप एक बात बताओ, मॉनिटरी पॉलिसी है वो ऐसा बोलती है बैंक के अंदर डिपॉजिट कराओ, वो ये बोलती है जबकि सेविंग करने के लिए प्रेरित करती है आपको, रेट ऑफ इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो सेविंग करने के लिए आपको प्रेरित करती है। वो कब प्रेरित करती है? तब करती है जब लो इन्फ्लेशन होता है कि बंद, अब सारी सिचुएशन अच्छी चल रही है, इन्फ्लेशन भी लो है। जब हाई इन्फ्लेशन होता है ना, तब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाए या कम करे कोई फर्क नहीं पड़ता, बंदा अपना खुद की रोटी चलानी मुश्किल हो जाती है महंगाई में, तो भी करेंगे, हाई इन्फ्लेशन होगा। हाँ दोनों के अंदर कर सकते हैं, पर ज्यादा स्टेबल बी ऑप्शन है, ज्यादा स्टेबल है जो बी ऑप्शन है, ठीक है, बी ऑप्शन ज्यादा है, हायर पे भी कर सकती है रेट ऑफ इंटरेस्ट, ऐसी बात नहीं है, ठीक है, यहाँ बैंक है उनको प्रेशर देती है ये भी, लेकिन दो बेस्ट ऑप्शन है वो ये वाला, ठीक है। उसके बाद मुझे समझ नहीं आया तनीषा, देखो बच्चे देखो बात देखो, अगर हाई इन्फ्लेशन होता है ना, हाई इन्फ्लेशन किसको समझ नहीं आया ये बताओ पहले। हाई इन्फ्लेशन है तो आपके पास पैसा ही उतना कि आप रोटी कपड़ा मकान है उसको ही पूरा, अब लॉकडाउन है, इन्फ्लेशन भी ज्यादा है, तो आप क्या किसी को ब्याज पे पैसे दोगे? नहीं दोगे ना। आपको पता है यार मेरी रोटी चलनी मुश्किल हुई पड़ी है, तो लो रेट इन्फ्लेशन होगा ना जब, उस टाइम पे आप लोग कर सकते हो, उस टाइम पर आप इंटरेस्ट की रेट है उसको इंक्रीज कर दो, तो आपके लोग हैं जो पैसा सेव करेंगे उस टाइम पर, ये बात है। उसके बाद ये बताओ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, जल्दी बताओ यार, पचास तक ही मैं सोच रहा हूं करवाऊंगा आपको। पैंतालीस नंबर का आंसर बताओ। इंटरेस्ट रेट कम रखेंगे पैंतालीस का, दोनों सेम है क्या? इसके भी सेम आ गए क्या? नहीं तो सेम तो नहीं है ना, इसमें फाइनेंस है, इसमें इंडस्ट्रीज है। पैंतालीस का सी दिति प्रिया बोली है और पैंतालीस का बी बोली है तनिषा। नीति आयोग क्या है पता है? नीति आयोग क्या है? इकोनॉमिक्स में सर्वे पब्लिश कौन करता है यार? नीति आयोग थोड़ी करेगा, नीति आयोग थोड़ी करेगा, नीति आयोग तो अपना खुद का काम करेगा। ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है ये करेगी, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये दोनों मिलकर के करेंगे। इकोनॉमी के सर्वे है जो, ये दोनों के द्वारा किए जाते हैं। मिनिस्ट्री पैसा देगी इसको, फाइनेंस मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, और जो गवर्नमेंट है वो इसका क्या करवाएगी, पूरे का पूरा सिस्टम मतलब इकोनॉमिक सर्वे करवाने का काम करेगी। फिजिकल पॉलिसी इंडिया है वो किसके लिए फॉर्मुलेट की जाती है, किसके द्वारा बनाई जाती है, ये बताओ।
जल्दी से जल्दी बताओ, सात मिनट पड़े हैं और चार क्वेश्चन कर देने हैं, साठ क्वेश्चन है हमारे। बी कैसे बी? फिजिकल पॉलिसी पूछ रहा हूं मैं कि कौन फॉर्मुलेट करता है, प्लानिंग कमीशन करता है क्या? दिति प्रिया बोल रही है डी। सी ऑप्शन राइट है, फाइनेंस मिनिस्ट्री करती है। डी तो किसी भी तरीके से नहीं हो सकता यार, डी कैसे है? सिक्योरिटी एक्सचेंज ऑफ, ये तो अलग एक्ट है, ये तो एक्ट ही अलग है, ये तो एक्सचेंज के लिए है, फॉरेन के कामों के लिए। फिजिकल पॉलिसी हमारी इंडिया के लिए होती है, वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा बजट वगैरह तैयार किया जाता है ना, वो ही बताता है ना कितने पैसे लगाने हैं, किस पे लगाने हैं, ठीक है। आरबीआई अपना मॉनिटरी पॉलिसी संभालती है, प्लानिंग कमीशन इसके अंदर नहीं आता, सी ऑप्शन राइट है, ठीक है। उसके बाद सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखो, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का बताओ क्या आंसर है, राइट आंसर है। किस किस बच्चे ने बोला है? आकाश ने बी बोला है और दिति प्रिया ने डी और त्रिशन, तीनों का अलग अलग है, मतलब तीनों का अलग अलग है और दिति प्रिया का ठीक है। ई नहीं होगा, डी नहीं होगा, डी तो सही है, डी तो सही है ना। यहां बात की गई है if the deduct जो आपकी ग्रांट्स होती हैं to the state for the creation, किस चीज का क्रिएशन करने के लिए, capital assets from the revenue deficit, तो बजटरी डेफिशिएट उसको बोला जाता है कि बजट इकट्ठा करते हो, कैपिटल को क्रिएशन करोगे तो बजट को इकट्ठा करोगे ना, एफिशिएंट रेवेन्यू की तो बात ही नहीं है। तो बजटरी है, बजट को बनाओगे, कहाँ पैसा लगाना है, कहाँ तक हम पहुंच चुके हैं, कितनी संपत्ति हम लोगों ने बनानी है, वो तो हमारा C option is the, sorry D option right होगा ना, रेवेन्यू जनरेट करोगे मे बी, ठीक है। D option Diti Priya D option था, सॉरी सी नहीं D option, D option right होगा ना, जिसमें आप क्या करोगे कि जब आप लोग क्या करते हो, जो आपका घाटा है उसको पूंजीपत्र रूप से जो पूंजीगत हमारा होता है उसके अंदर निर्माण करते हो या ग्रांट करते हो, अगर उस घाटे को पूरा करोगे तो आपको इफेक्टिव रिवेन्यू डेफिशिएंट बनाना पड़ेगा। डी गलत है, सी गलत है और ये दोनों गलत है, ठीक है। डी ऑप्शन राइट होगा आपका, जो दिति प्रिया का राइट था, ठीक है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, जल्दी से जल्दी बोलो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या हो सकता है। देख लो भाग गए ना बाकी सारे। डी ऑप्शन बिल्कुल। आगे और बताओ क्या पूछा क्या गया है कि जब एक्सपेंडिचर है, large item of expenditure of the government revenue को जनरेट करेगी, जब ज्यादा रिवेन्यू अपने खातों में बढ़ाती है बड़ी मदों को, तो उसके ऊपर क्या होगा कि आप एक्सपेंडिचर करने के लिए लार्जेस्ट अमाउंट के अंदर रिवेन्यू है इंडिया के अंदर एक्सपेंडिचर करोगे तो कौन सी चीजें आएंगी आपके? पेंशन है, ये नहीं हो सकता, सब्सिडीज है, नहीं होगा, ठीक है। अकाउंट के ऊपर है, रिवेन्यू अकाउंट है, एक्सपेंडिचर करोगे, आइटमें लोगे लोगों से तो इंटरेस्ट पेमेंट ज्यादा होगी आप लोगों की, जब ज्यादा लार्ज अमाउंट खर्च करोगे तो इंटरेस्ट भी बड़ा पेमेंट करना पड़ेगा, तो D option is the right option, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर equally in the country can be best, जो वोट है थ्रू द कैसे आएगी, समानता कैसे आनी चाहिए अपनी, इक्वल समानता कैसे आएगी, तो जल्दी से जल्दी बताओ, सब लोग मुझे लगता है भाग रहे हैं। प्रोग्रेसिव, और एक ने तो प्रोग्रेसिव बोला है और इंटरेस्ट पेमेंट, हाँ इंटरेस्ट पेमेंट है बच्चे उसका तो राइट ऑप्शन। और आगे तनिषा, दितिप्रिया बोलो इसका। आपको क्या मिलेगा जब आप देश की समानता बनाओगे, देश की किसी देश में समानता के माध्यम से सबसे अच्छा क्या लाया जा सकता है, क्या चीजें आती हैं देश के अंदर एक्सपेंडिचर करोगे तो प्रोग्रेस होगी, होगी भी, प्रोग्रेस भी होगी। रिग्रेसिव टैक्सेशन, टैक्सेशन थोड़ी है, अगर आप खुद इक्वालिटी को दूर करोगे, पैसा लगाओगे तो टैक्सेशन वाला नहीं आएगा, ठीक है, डी भी नहीं, एक्सपेरी, तो यहां पर रिग्रेसिव होगा। रिग्रेसिव क्यों होगा कि आपका देश है जो वापसी उसके ओर हटने लगेगा, मतलब पूरे का पूरा देश है उसकी इक्वालिटी आएगी, देश के अंदर जो चीज आप चाहते हो वो चीज लौटेगी, पूरे देश की रौनक है जो लौटेगी इस एक्सपेंडिचर से, प्रतिगामी आएगा इसका। उसके बाद पचास नंबर है इसका, जल्दी से जल्दी बताओ, उसके बाद क्लास को ओवर करते हैं क्योंकि आप लोग इंटरेस्टेड ही नहीं हो।
ठीक है, लास्ट ऑप्शन, लास्ट क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन इसके बाद और भी हैं वो अगली बारी में। रिग्रेसिव मतलब जो चीज वापस आती है, रिग्रेसिव आप सर्च करना जाकर पता लग जाएगा, जो चीज आपको कुछ ना कुछ चीज लौटाती है, ठीक है। एक्सपेंडिचर करोगे इनइक्वालिटी को दूर करने के लिए, लोग आपकी इमेज को अच्छा बनाएंगे, आपको कुछ मिलेगा। कंट्री के अंदर बहुत सारे अच्छे अच्छे कहाँ मतलब ऐसी जगह पर लगाओगे कोई भी इनइक्वालिटी दूर करने की, तो वहां के लोग आपको चाहने लगेंगे, वहां से भी पैसा आएगा आपके जो आपने इन्वेस्ट किया है, और लोग आपकी इमेज भी बनाएंगे, मतलब लौट करके आपको बहुत चीजें मिलने वाली हैं, ठीक है। इसके अंदर प्रोग्रेस है, प्रोग्रेस करने वाला नहीं होता सिस्टम, प्रोग्रेस तो वो होता है ना, मतलब जो जहां पहले चीज बन चुकी है उस चीज को प्रोग्रेस करने के लिए एक्सपेंडिचर। ये वाला क्वेश्चन है बच्चे, ये वाला फिजिकल जो डेफिसिट है यूनियन बजट किसके इक्वल किसके होता है, बस इतना पूछा है। अरे करंट रेवेन्यू के कैसे हो सकता है, एक बार क्लास को रिज्वाइन कर लो, क्लास को। तो कौन सा ऑप्शन राइट है तनिषा बताओ जल्दी जल्दी, इति प्रिया बताओ बच्चे आप भी। आप बोल रहे हो करंट की बात ही होती है क्या, फिजिकल टोटल मैंने नहीं पढ़ाया था उसके अंदर कि टोटल की भी बात होती है, ये कैसे हो जाएगा यार, करंट कैसे हो जाएगा मेरे को ये बताओ। फिजिकल डेफिसिट किसके इक्वल होता है, answer A answer is the right answer है इसका, A answer is the right answer है। Net increase in the internal and external borrowing, ठीक है, कितना आप बजट की बात कर रहे हो, बजट की, बजट की बाहर और अंदर से कितना उधार लिया आप लोगों ने, डेफिशिएंट बजट या यूनियन बजट उसको बोला जाता है, ठीक है। ये चीजें तो आपकी किसके फिजिकल के अंदर है, उसके अंदर बजट की बात थोड़ी आएगी, और क्या, सही तो बोल रहा हूं मैं। देखो तो फिर टोटल तो करंट की बात है, बी कैसे हो जाएगा फिर ये बताओ, तो बी कैसे हो जाएगा, बी कैसे लगा सकते हो, net increase in the internal and external. अरे डेफिशिएंट किसको बोला जाता है, जब आप लोग उधार लेते हो, उधार चाहे वो आरबीआई से नोट छपवाते हो या वहां से नहीं होता तो कहां से लेते हो, पब्लिक से, पब्लिक से नहीं लेते हो तो बाहर वाले देशों से, बाहर वाली कंट्री से लेते हो, उसको ही बोला जाता है ना डेफिशिएंट। तो रिवेन्यू की बात कहां आ गई यार इसके अंदर, रिवेन्यू की बात थोड़ी आएगी ना, एक्सपेंडिचर की है, आप उधार ले रहे हो तो यूनियन बजट कैसे बनेगा उसका, मतलब किसके बराबर होगा, जो चीजें आपने बाहर से ली हैं या अंदर से जो ब्रोविंग की है, उधार ली है, वो चीजें हैं। ये ऑप्शन बाकी गलत हो जाएंगे। ये बताओ आगे, इसका बताओ, अब जो चीजें आप बोल रहे हो इसका बताओ।
फिजिकल जो डेफिसिट है किस चीज को इंप्लाइज करता है? Total expenditure minus revenue receipt और expenditure minus total receipt from all sources and include borrowing. ठीक है, ये ऑप्शन या ये ऑप्शन, देखो किसके अंदर ज्यादा चीजें हैं, ये इसके अंदर दे रखी है ना, टोटल एक्सपेंडिचर है उसके अंदर देखो आपका फायदा कहां से होता है, टोटल एक्सपेंडिचर है उसमें से किस चीज को माइनस करेंगे, रिवेन्यू रिसिप्ट को, जो आपके पास पैसे आए हैं जो रिकवर किया वो भी आ जाएगा। रिसिप्ट डिसइन्वेस्टमेंट का आज मैंने पढ़ाया था कि पब्लिक सेक्टर को बेचने के लिए, पब्लिक सेक्टर को बेचने के लिए, ठीक है ना। अरे लोन वाला इसके अंदर ही आ जाएगा ना, ब्रोविंग रेवेन्यू रिसिप्ट किया आप लोगों ने कहां से, ब्रोविंग, ब्रोविंग से किया, चाहे किसके अंदर, दोनों चीजें आ जाएंगी ना, एक्सटर्नल इंटरनल। लोन का रिकवरी आया वो आ जाएगा, तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट होगा यहाँ पर, ठीक है। और ये वाला है टोटल रिसिप्ट तो सब में आ जाएगा ना सर, हाँ वही तो बात है ना, वही तो बात है ना, तो सब आ जाएगा ना। क्या रिसिप्ट के अंदर आएगा ना, सारी चीज रिसिप्ट है, डिसइन्वेस्टमेंट थोड़ी आएगी उसके अंदर, उसकी रिसिप्ट थोड़ी आएगी, लोन की रिकवरी थोड़ी आएगी। रिसिप्ट का मतलब है रिवेन्यू वाली चीजें, total receipt from all sources, चाहे वो आप एक्सटर्नल हो इंटरनल हो कुछ भी लो, चाहे ब्रोविंग करो कुछ भी करो, वो सारी चीजें आ जाएंगी। वो तो रिवेन्यू के अंदर ऑलरेडी आ ही जाती हैं, चाहे रिसिप्ट लिख दो टोटल वाली, चाहे वो लिख दो, पर ये दो चीजें एक्स्ट्रा डाल रखी हैं। आगे समझो, अ, जो physical, uh, responsibility and budget management है ना, वाज पास्ट, इसको पूछो, ये चीज नहीं है थोड़ी। अरे इसका आंसर ए है बच्चे, ए आंसर राइट है इसका। देखो अब पी, इसकी फुल फॉर्म याद रखनी है, F R B M A, F R B M A. अब देखो, अब देखते हैं क्या चीज है। रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बजट दोनों चीजों की बात है बच्चे। यहाँ पर ब्रोविंग को एक्सक्लूड करते हैं सर, हाँ करेंगे करेंगे, वो रिसिप्ट के अंदर ही आएगा। इसका देखो कि ये किस किस चीज में आती है, इसका देखो कौन कौन सी चीजें हैं ये।
Physical responsibility and budget management act है जो was passed to the check. कौन कौन सा ऑप्शन है जल्दी बताओ यार, भूख लगी है बहुत सारी। ठीक है, बस आठ क्वेश्चन हो रहे हैं, उसके बाद छुट्टी है आप लोगों की, और उसके बाद मैं कम्युनिकेशन की बनाऊंगा पीडीएफ। और कल की तो छुट्टी है, संडे आपका वैसे भी राखी है ना कल तो। सी ऑप्शन सी है सबका, ठीक है, दोनों का, तनीषा का भी और, और दिति प्रिया का भी, ठीक है। C option is the right option, ठीक है जी, सी ऑप्शन राइट ऑप्शन है। उसके बाद अब ये बताओ, व्हेन द फेमा एक्ट 1900 कम इन फोर्सेस, कब आया था फोर्सेस के अंदर? जल्दी से जल्दी बता दो, फोर्सेस में कब आया था, जल्दी बताओ। तनीषा ने बता दिया है सी ऑप्शन, और दिति प्रिया ने बता दिया है, कौन सा ऑप्शन है बच्चे? ये गलत है बच्चे, सी के अंदर देखो ये तो लिखा ही हुआ है ना, ये तो लिखा है, वो थोड़ी पूछेंगे। इनटू द फोर्सेस काम कब करने लगा था, लागू कब हुआ था? तो मैंने बताया था आपको अभी थोड़ी देर पहले, एक, एक जून उन दो हजार पूरा जब काम करना स्टार्ट किया था। अब ये बताओ, which, uh, section of the FEMA Act deal with the exemption from the, uh, जो realization and, uh, repatriation with the, कौन सा सेक्शन है इसका? ये सेक्शन याद रखने अब आपको, जो चल रही है ना क्लास चल रही है जो अभी, इसके सेक्शन बच्चे आपको याद रखने हैं सबको। B answer is the right है, नाइन नंबर सेक्शन है, इसके अंदर बातचीत की जाती है, अ, किसी भी एग्जम्पशन की और वसूली की, जो भी है छूटे हैं, ठीक है, आपकी रिपेट्रिएशन है, जो भी रिपेट्रिएशन है और जो भी आपकी एग्जम्पशन है, यहां पर बात की जाती है नाइन नंबर एक्ट के अंदर, ठीक है। अभी एक्ट वाले भी मैं, मैंने आज करवाए नहीं है इसके अंदर, पर मैंने सोचा क्वेश्चन के थ्रू आपको करवा दूंगा। ये बताओ, आगे बताओ, पचपन नंबर क्वेश्चन है कि which section of the FEMA act deal with the appointment of the adjudicating जो अथॉरिटी होती है उसको क्या, किसके अंदर नियुक्त किया जाता है? अरे थोड़ा सा तो बताने की कोशिश करो ना।
अब मैं बताता हूं इसको कैसे याद रखना है। आप ये मान के चलो कि आपने नो आइडिया, चलो इसका option number A is the right option है। अब इसको याद कैसे रखना है, आप लोगों ने याद कैसे रखना है, मान लो 1999 है, ठीक है, आपको पता है ये है। उसके बाद अगर आपने किसी चीज को इसके अंदर ऐड करना है ना, इसको मान लो ऑप्शन नंबर ए था जो अपना, इसको बाय टू कर दो, बाय टू करोगे ना एक बार, एक बार मतलब ए, एक बार मतलब ए, ठीक है, एक बार ए करोगे तो मतलब इसको काटोगे, इसको छोड़ दो, इसको काटोगे थ्री, थ्री आ जाएगा, थ्री का ए मतलब तीन बार ए आएगा ना, वो आएगा अपॉइंटमेंट ऑफ द एडजुडिकेटिंग, ठीक है ना, अथॉरिटी वाला सोलह के अंदर आएगा। सताइस वाला सेक्शन है, उसके अंदर क्या क्या चीजें आती है बताओ बच्चे, सताइस वाला सेक्शन क्या क्या आएगा उसके अंदर, इसके अंदर भी छोटी सी बातें हैं, बताओ बताओ बताओ। अपील द हाई कोर्ट नहीं आएगा, बी वाला आंसर बिल्कुल राइट है इसका, ठीक है, ये आप याद कर लेना, मैं आपको जल्दी जल्दी करवा देता हूँ। सताइस के अंदर क्या आएगा, अपील्स करोगे स्टाफ टू स्पेशल जो डायरेक्टर होता है वो इसके अंदर हमारा आ जाएगा। उसके बाद बात करते हैं कि qualifications for appointment to special director है, उसको अपॉइंटमेंट करने के लिए जो स्पेशल है, पीछे वाला कौन सा था हमारा, सताइस था, तो मतलब उससे पहले वाली चीजें आएंगी, तो पहले वाली चीजें आएंगी तो इक्कीस, इक्कीस वाला आएगा इसके अंदर, ठीक है। ये मैं करवा रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट है वो वो एक्ट करवा रहा हूँ आपको, मैंने बोला था आज क्लास में एक्ट भी करवाऊंगा, तो इक्कीस वाला इसके अंदर आ जाएगा, क्वालिफिकेशन चेक करता है। उसके बाद ये तो आपको बताना पड़ेगा कि कौन सा सेशन है जिसके अंदर विच सेक्शन ऑफ, क्या हुआ इसकी पीडीएफ हाँ मिलेगी, which section of the FEMA act deal with the section four FEMA act nine, कौन सा है ये? अरे क्वेश्चन के अंदर ही आंसर दिया हुआ है, फोर वाला आएगा। अरे इन्होंने पूछा है कि कौन सी धारा ना फेमा एक्ट को प्रेजेंट करती है, ठीक है, कौन सा सेक्शन है वो सेक्शन नंबर फोर या जो फेमा एक्ट को प्रेजेंट करता है, ठीक है, फेमा फोर को प्रेजेंट करता है। फिफ्टी नाइन का क्वेश्चन नंबर है कि select section forty eight of the FEMA कौन सा है। अरे वो ऐसे ही ना, वो मतलब थोड़ा डिस्टर्ब करने के लिए डालते हैं। सेक्शन एट अड़तालीस वाला कौन सा है, ये तो मैंने आज करवाया भी था।
जिसके अंदर क्या किया जाता है, rule regulation to be lead to the parliament. Parliament के रूल रेगुलेशन इसके अंदर क्या किए जाते हैं, संसद के वो फेमा के अंदर रखे जाते हैं। किसके अंदर, 48 एक्ट के अंदर, ठीक है। उसके बाद सेक्शन नंबर 10 है, मैंने इंपॉर्टेंट सारे लिए हैं रूल रेगुलेशन। हाँ, 10 के अंदर कौन सा लिया जाता है बताओ बच्चों, ये भी करवाया था आज मैंने, आज ही करवाया था। अगर कोई बच्चा क्लास में आया था तो इनमें से कोई ऐसी टर्म है जो जानी पहचानी लग रही है आपको? रिजर्व बैंक अथॉरिटी पर्सन नहीं, ये नहीं है, ये वाला अथॉरिटी पर्सन वाला है। सी ऑप्शन राइट है, अथॉराइजेशन पर्सन है ना, टेन के अंदर है जो डील करते हैं, जो समझाते हैं, विद द डील करता है अथॉराइजेशन पर्सन, ठीक है। ये वाला आर रिजर्व बैंक वाला नहीं आएगा, फेमा के अंदर नहीं आएगा reserve bank. C answer is the right answer है। तो thank you all friends, I hope कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी। और इसी तरीके से अगर बात करें किसकी, फॉरेन रियलाइजेशंस की बात करें तो उसका एक्ट नंबर एट है, ठीक है। फॉरेन वाले का भी एक्ट नंबर एट आता है, एट करवाया तो नहीं है ना मैंने। अगर फॉरेन की बात की जाए ना, फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेन, एक मिनट, यहाँ एक क्वेश्चन था, चलो गुम हो गया वो क्वेश्चन, चलो ठीक है, ठीक है। कौन से वाला आपको सारे इनकी वीडियो अभी दो चार घंटों में अपलोड हो जाएगी, मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है जी। चलो thank you all friends, take care, bye bye. इनको दोबारा देख लेना सभी questions. Take care, good night.